हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों को आपके अपने YouTube channel Tarun study classes पर। इस वीडियो में आप लोगों के लिए 500 gk gs ka nichod लेकर आया, आया हूँ। इससे पहले आप लोग को इसी तरह का एक वीडियो मिला था जिसमें आप एक से लेकर 500 तक क्वेश्चन देख चुके हैं और इस वीडियो में 501 से लेकर 1000 तक आप देखेंगे। अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सबसे ऊपर, वहाँ से आप देख सकते हैं। और अगर आप केवल साइंस का वीडियो देखना चाहते हैं तो 500 प्रश्नों का एक संग्रह चला हुआ है, पहले से प्लेलिस्ट बना हुआ है स्पेशल science 500 करके, या फिर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आप वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और अपने सभी फ्रेंड्स के पास शेयर कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं।
नंबर पाँच सौ एक को। क्वेश्चन नंबर पाँच सौ एक कहता है, सिख धर्म की स्थापना किसने की थी? तो सिख धर्म की स्थापना गुरु नानक देव ने किए थे। प्रश्न संख्या पाँच सौ दो, भारत में जनगणना कितने वर्ष बाद होती है? तो भारत में जनगणना जो होती है वह दस वर्षों के बाद होता है। प्रश्न संख्या पाँच सौ तीन, मेघदूत किन की रचना है? तो मेघदूत जो है कालिदास की रचना है। प्रश्न संख्या पाँच सौ चार, भारत के स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री जो था कौन था? तो ब्रिटेन का प्रधानमंत्री भारत के स्वतंत्रता के समय क्लीमेंट एटली थे। प्रश्न संख्या पाँच सौ पाँच, एक्जिमा रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो एक्जिमा रोग जो होता है वह त्वचा को प्रभावित करता है। प्रश्न संख्या पाँच सौ छः, स्काउट एंड गाइड संस्था की स्थापना किसने की थी? तो स्काउट एंड गाइड की संस्था जो थी उसकी स्थापना रॉबर्ट बाडेन पावेल के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या पाँच सौ सात, संसार का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो वो प्रशांत महासागर है, संसार का सबसे बड़ा महासागर। प्रश्न संख्या पाँच सौ आठ, पेनल्टी किक शब्द किस खेल में प्रयुक्त होता है? तो यह फुटबॉल में प्रयुक्त होता है। प्रश्न संख्या पाँच सौ नौ, रणजी ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो रणजी ट्रॉफी का संबंध क्रिकेट से है। प्रश्न संख्या पाँच सौ दस, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? तो यह साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है ज्ञानपीठ पुरस्कार। प्रश्न संख्या पाँच सौ ग्यारह, भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है? तो भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार जो है वो तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार होता है। क्या होता है? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। प्रश्न संख्या पाँच सौ बारह, अर्जुन पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुआ था? ये उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में शुरू हुआ था। ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? ये दिया जाता है वीरता के क्षेत्र में। प्रश्न संख्या पाँच सौ तेरह, भारत की मानक समय रेखा कौन सी है? तो यह है बिरासी दशमलव पाँच डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा जो कि इलाहाबाद से गुजरती है। प्रश्न संख्या पाँच सौ चौदह, मैगसेसे पुरस्कार, मैगसेसे पुरस्कार पाने वाला पहले भारतीय कौन थे? ये विनोबा भावे थे, जिन्होंने भूमि किसान आंदोलन चलाया था। प्रश्न संख्या पाँच सौ पंद्रह, मोनालिसा किसकी विश्वविख्यात पेंटिंग है? तो ये जो मोनालिसा जो विख्यात पेंटिंग है वो लियोनार्डो दा विंची के द्वारा किया गया था, विश्वविख्यात था। प्रश्न संख्या पाँच सौ सोलह, आईने अकबरी पुस्तक किसने लिखी थी? तो अबुल फजल के द्वारा लिखी गई थी। प्रश्न संख्या पाँच सौ सत्रह, बुली शब्द किस खेल में प्रयुक्त होता है? तो यह हॉकी में प्रयुक्त होता है बुली शब्द। प्रश्न संख्या पाँच सौ अठारह, उड़न परी किसे पुकारा जाता है? तो ये पीटी उषा को पुकारा जाता है, उड़न परी के नाम से जाना जाता है। प्रश्न संख्या पाँच सौ उन्नीस, झीलों की नगरी कौन सा है, यानी कौन सा शहर कहलाता है? तो उदयपुर को झील की नगरी बोलते हैं। प्रश्न संख्या पाँच सौ बीस, आर्य समाज की स्थापना कब और कहाँ की गई थी? तो आर्य समाज की स्थापना मुंबई में की गई थी और कब की गई थी? अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में। अगर आप लोगों को इस वीडियो में कोई भी कन्फ्यूजन है या फिर कोई कंप्लेन है तो आप मुझे कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। और अगर आप live test देना चाहते हैं railway के लिए, SSC के लिए या किसी भी सरकारी एग्जाम के लिए, तो आप मुझे कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। आपको live test कराया जाएगा इस चैनल पर। वो live test में आपको सौ नंबर का क्वेश्चन होगा, वो सब सभी ऑब्जेक्टिव होंगे और चार ऑप्शन मिलेगा आपको, उनमें से आपको जल्दी से जल्दी कमेंट करना है सभी आंसर का। चलिए फिलहाल देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच सौ इक्कीस को। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो ये ऋग्वेद होता है जो सबसे प्राचीन वेद है। अगर वेदों की संख्या पूछ लिया जाए तो वेद की संख्या चार होती है। प्रश्न संख्या पाँच सौ बाईस, शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये ग्यारह नवंबर को मनाया जाता है। अगर आपसे बात की जाए शिक्षक दिवस की तो वो पाँच सितंबर को मनाया जाता है, और अगर शिक्षा दिवस की तो ग्यारह नवंबर को। ये आप कंफ्यूज मत होइएगा, याद रखिएगा इसको। प्रश्न संख्या पाँच सौ तेईस, देखिए किनके जन्मदिन को शिक्षा दिवस के रूप में मनाते हैं? तो शिक्षा दिवस के रूप में जो मनाते हैं वह भारत के सबसे पहले शिक्षा मंत्री थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। उनके जन्म दिवस को हम शिक्षा दिवस के रूप में मनाते हैं ग्यारह नवंबर को। प्रश्न संख्या पाँच सौ चौबीस, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? ये ट्राम्बे में स्थित है। ट्राम्बे कहाँ है? तो वो मुंबई में स्थित है। प्रश्न संख्या पाँच सौ पच्चीस, सन उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी के बारदोली आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो ये सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था। प्रश्न संख्या पाँच सौ छब्बीस, खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? तो खालसा पंथ की स्थापना गुरु गोविंद सिंह ने की थे। प्रश्न संख्या पाँच सौ सत्ताईस, मुगल वंश की स्थापना किसने की थी? तो मुगल वंश की स्थापना बाबर के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या पाँच सौ अट्ठाईस, भारत की पहली महिला आईपीएस अधिकारी कौन थी? तो वो किरण बेदी थी। प्रश्न संख्या पाँच सौ उनतीस, कथक किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो उत्तर प्रदेश राज्य का शास्त्रीय नृत्य है। प्रश्न संख्या पाँच सौ तीस, टीपू सुल्तान की राजधानी कौन सी थी? तो टीपू सुल्तान की राजधानी श्रीरंगपट्टनम थी। प्रश्न संख्या पाँच सौ इकतीस, चाइनामैन शब्द किस खेल में प्रयुक्त होता है? तो चाइनामैन शब्द जो है क्रिकेट में प्रयोग होता है। क्रिकेट में इसका ज़्यादातर यूज किया जाता है चाइनामैन शब्द का। प्रश्न संख्या पाँच सौ बत्तीस, सबसे कठोरतम पदार्थ कौन सा है? तो सबसे कठोरतम पदार्थ हीरा होता है। प्रश्न संख्या पाँच सौ तैंतीस, डायनामाइट का आविष्कार किसने किया? तो डायनामाइट का आविष्कार अल्फ्रेड नोबेल के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या पाँच सौ चौंतीस, बिस्मिल्लाह खान का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो बिस्मिल्लाह खान शहनाई बजाते थे। प्रश्न संख्या पाँच सौ पैंतीस, ऑस्कर पुरस्कार का संबंध किस क्षेत्र से है? तो ऑस्कर पुरस्कार फिल्म के क्षेत्र में दिया जाता है। प्रश्न संख्या पाँच सौ छत्तीस, एड्स ए I D S का पूर्ण विस्तार क्या होगा, यानी कि इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो एड्स का full form acquired immuno deficiency syndrome होता है। प्रश्न संख्या पाँच सौ सैंतीस, जलियांवाला बाग में गोलीबारी का आदेश किस जनरल ने दिया था? तो वो माइकल और डायर के द्वारा दिया गया था। ये कहीं कहीं आपको मिलेगा जनरल डायर डायरेक्ट यहाँ इसका नाम। प्रश्न संख्या पाँच सौ अड़तीस, पटना का प्राचीन नाम क्या था? तो पटना का प्राचीन नाम पाटलिपुत्र था। प्रश्न संख्या पाँच सौ उनतालीस, दिल्ली में लाल किला किसने बनवाया था? दिल्ली का लाल किला जो मुगल बादशाह शाहजहां ने बनवाया था। और अगर ताजमहल की बात की जाए तो ताजमहल का निर्माण भी शाहजहां ने करवाया था। ताजमहल कहाँ है? तो वो उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। प्रश्न संख्या पाँच सौ चालीस, नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ स्थित है? तो वो पटियाला में स्थित है। पटियाला कहाँ है? तो वो पंजाब में स्थित है। प्रश्न संख्या पाँच सौ इकतालीस, आगा खां कप किस खेल से संबंधित है? तो हॉकी से संबंधित है। प्रश्न संख्या पाँच सौ बयालीस, बांदीपुर अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो वह कर्नाटक में स्थित है। प्रश्न संख्या पाँच सौ तैंतालीस, भाप इंजन का आविष्कार किसने किया था? तो भाप इंजन का आविष्कार जेम्स वाट के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या पाँच सौ चौवालीस, रेडियो का आविष्कार किसने किया था? तो रेडियो का आविष्कार मार्कोनी के द्वारा किया गया था और कहाँ का था? तो वो इटली का निवासी था मार्कोनी। प्रश्न संख्या पाँच सौ पैंतालीस, भारतीय सॉरी किस भारतीय राज्य की राज्य भाषा अंग्रेजी है? तो एकमात्र राज्य नागालैंड है जहाँ की राजकीय भाषा अंग्रेजी है। प्रश्न संख्या पाँच सौ छियालीस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? तो प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष की बात की जाए तो बदरुद्दीन तैयब जी थे। और अगर डायरेक्ट आपसे पूछ लिया जाए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन था तो वहाँ पे ए ओ ह्यूम होगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी को हुई थी।
कब हुई थी? अठारह सौ पचासी ईस्वी को। ये डेट भी आप याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और बहुत बार पूछा भी गया एग्जाम में। प्रश्न संख्या पाँच सौ सैंतालीस, भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? तो भारत के प्रथम गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। प्रश्न संख्या पाँच सौ अड़तालीस, संसार की सबसे प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन है? तो संसार की सबसे पहली महिला प्रधानमंत्री श्रीमाओ भंडारनायके थे। प्रश्न संख्या पाँच सौ उनचास, हड़प्पा की सभ्यता किस युग से संबंधित है? तो हड़प्पा की सभ्यता कांस्य युग से संबंधित है। प्रश्न संख्या पाँच सौ पचास, दीन ए इलाही धर्म किस मुगल शासक ने चलाया था? तो दीन ए इलाही धर्म अकबर के द्वारा चलाया गया था। देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच सौ इक्यावन, उगते और डूबते समय सूर्य लाल प्रतीत क्यों होता है? तो क्यों वो क्यों क्यों इसलिए होता है क्योंकि लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है, इसलिए सूर्य उगते और डूबते समय लाल प्रतीत होता है। प्रश्न संख्या पाँच सौ बावन, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? तो इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं। प्रश्न संख्या पाँच सौ तिरपन, भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई कितनी होती है? तो छत्तीस हजार किलोमीटर होता है। प्रश्न संख्या पाँच सौ चौवन, चेचक के टीके की खोज किसने की थी? तो चेचक के टीके की खोज एडवर्ड जेनर के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या पाँच सौ पचपन, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? तो रेबीज के टीके की खोज लुई पाश्चर के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या पाँच सौ छप्पन, दूध से दही किस जीवाणु के कारण बनता है? तो लैक्टोबैसिलस के द्वारा बनता है। प्रश्न संख्या पाँच सौ संतावन, पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? तो बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होती है पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति। यहाँ पे एक बात ध्यान देने वाली है, दूध से दही जो बनता है वो लैक्टोबैसिलस जीवाणु के कारण बनता है। और अगर दूध की शुद्धता की जांच करने के लिए हम वहाँ पे लैक्टोमीटर का प्रयोग करते हैं। और अगर कहीं आपसे पूछ लिया जाए कि दूध से दही बनना कौन सा प्रक्रिया है, तो वो हमेशा रासायनिक प्रक्रिया होगा। इसको भी आप काफ़ी इंपोर्टेंट रखिए क्योंकि ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है एग्जाम में। प्रश्न संख्या पाँच सौ अंठावन, परमाणु बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो परमाणु बम नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर काम करता है। और अगर आपसे बात की जाए हाइड्रोजन बम की, तो हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर काम करता है। प्रश्न संख्या पाँच सौ उनसठ, विद्युत धारा की इकाई क्या होती है? तो विद्युत धारा की इकाई एम्पियर होती है। क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जाता है कि विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है, तो वहाँ पे भी आंसर एम्पियर ही होगा। प्रश्न संख्या पाँच सौ साठ, हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए कौन सा खनिज आवश्यक है? तो वो पोटेशियम आवश्यक होता है। प्रश्न संख्या पाँच सौ इकसठ, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो पेनिसिलिन की खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या पाँच सौ बासठ, मलेरिया की दवा कुनीन, मलेरिया की दवा डायरेक्ट पूछ लिया जाए तो वहाँ पर कुनीन होगा। कुनीन किस पौधे से प्राप्त होता है? तो सिनकोना के पौधे से प्राप्त होता है कुनीन।
प्रश्न संख्या पाँच सौ तिरसठ, संसार का सबसे बड़ा फूल कौन सा है? संसार का सबसे बड़ा फूल जो वो रफ्लेशिया फूल होता है। प्रश्न संख्या पाँच सौ चौंसठ, सबसे बड़ा जीवित पक्षी कौन सा है? सबसे बड़ा जीवित पक्षी शुतुरमुर्ग है और अगर सबसे छोटा की बात की जाए तो वो हमिंग बर्ड होता है। प्रश्न संख्या पाँच सौ पैंसठ, संसार का सबसे छोटा पक्षी, यहाँ पे देख लीजिए छोटा पक्षी आ गया, छोटा पक्षी हमिंग बर्ड होता है। प्रश्न संख्या पाँच सौ छियासठ, मनुष्य ने सबसे पहले किस जंतु को पालतू बनाया था? तो मनुष्य सबसे पहले कुत्ता को पालतू बनाया था। प्रश्न संख्या पाँच सौ सड़सठ, अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश कैसा दिखाई देता है? यानी कि अंतरिक्ष में जो यात्रा करता है उसको बाहर का आकाश कैसा दिखाई पड़ता है? तो वो काला दिखाई देता है, क्योंकि वहाँ वायुमंडल नहीं होता है, इसलिए वहाँ पे आकाश काला दिखाई देता है। प्रश्न संख्या पाँच सौ अड़सठ, एटीएम का पूर्ण विस्तार क्या होगा? तो एटीएम का पूर्ण विस्तार होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन होता है। प्रश्न संख्या पाँच सौ उनहत्तर, संसद का संयुक्त अधिवेशन कौन बुलाता है? संसद का संयुक्त अधिवेशन राष्ट्रपति बुलाते हैं। प्रश्न संख्या पाँच सौ सत्तर, एल बी डब्ल्यू शब्द किस खेल से प्रयुक्त होता है? यानी कि किस खेल में इसका यूज होता है? तो क्रिकेट में यूज होता है, जब खिलाड़ी आउट होते हैं उस समय एल बी डब्ल्यू का यूज होता है। जब घुटने से नीचे बल लगता है वहाँ पे आउट हो जाते हैं तो उसको एल बी डब्ल्यू बोलते हैं। प्रश्न संख्या पाँच सौ इकहत्तर, वायुमंडल की कौन सी परत हमें सूर्य से आने वाली अल्ट्रावायलेट किरणों से बचाता है? तो ओजोन परत है जिसको जो अल्ट्रावायलेट किरणों को से हमको बचाता है। इसका फार्मूला पूछ लिया जाए तो यहाँ का इसका फार्मूला ओ थ्री होता है ओजोन का। प्रश्न संख्या पाँच सौ बहत्तर, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ है? तो इसकी दरगाह जो है वो अजमेर में स्थित है। अजमेर की बात पर याद आता है कि ये ढाई दिन का झोपड़ा कहाँ है? तो वो भी अजमेर में ही स्थित है, ढाई दिन का झोपड़ा। प्रश्न संख्या पाँच सौ तिहत्तर, सम्राट अशोक ने किस युद्ध के बाद बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था? तो वो कलिंग युद्ध के बाद बौद्ध धर्म को ग्रहण कर लिया था उन्होंने। प्रश्न संख्या पाँच सौ चौहत्तर, भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? तो भारत का केंद्रीय बैंक भारतीय रिजर्व बैंक है। प्रश्न संख्या पाँच सौ पचहत्तर, सलारजंग म्यूजियम कहाँ स्थित है? तो हैदराबाद में स्थित है। प्रश्न संख्या पाँच सौ छिहत्तर, भारत में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री कौन रहा? तो ज्योति बसु रहे सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री। कहाँ के थे? तो वो पश्चिम बंगाल राज्य के थे। प्रश्न संख्या पाँच सौ सतहत्तर, संसार की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो वो नील नदी है, संसार की सबसे लंबी नदी। प्रश्न संख्या पाँच सौ अठहत्तर, किस तापमान पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमान बराबर होता है? तो माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस तापमान पर दोनों समान हो जाता है, दोनों बराबर होता है। प्रश्न संख्या पाँच सौ उनासी, कांसा किसकी मिश्र धातु है? तो कांसा तांबा और टीन दोनों को मिलाकर बनाया जाता है।
प्रश्न संख्या पाँच सौ अस्सी, दलीप ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो क्रिकेट से है। प्रश्न संख्या पाँच सौ इक्यासी, एलपीजी का पूर्ण विस्तार क्या होता है? यानी कि एलपीजी का फुल फॉर्म पूछ लिया जाए तो एलपीजी का फुल फॉर्म होता है लिक्विड पेट्रोलियम गैस, और हिंदी में पूछ लिया जाए तो द्रवीभूत पेट्रोलियम गैस होता है इसका फुल फॉर्म। प्रश्न संख्या पाँच सौ बिरासी, गीता रहस्य पुस्तक किसने लिखी थी? तो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा लिखा गया था गीता रहस्य नामक पुस्तक। प्रश्न संख्या पाँच सौ तिरासी, राज्यसभा के कितने सदस्यों का चुनाव हर दो वर्ष बाद होता है? तो एक तिहाई सदस्यों का चुनाव हर दो वर्ष बाद होता है, यानी कि एक बट्टा तीन सदस्यों का चुनाव हर दो वर्ष के बाद होता है। प्रश्न संख्या पाँच सौ चौरासी, अमेरिकी राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो अमेरिकी राष्ट्रपति का कार्यकाल चार वर्षों का होता है। प्रश्न संख्या पाँच सौ पचासी, अयोध्या किस नदी के किनारे है स्थित? अयोध्या सरयू नदी के किनारे बसा हुआ है। अयोध्या कहाँ स्थित है? तो यूपी में स्थित है। प्रश्न संख्या पाँच सौ छियासी, जयपुर की स्थापना किसने की थी? जयपुर की स्थापना आमेर के राजा सवाई जयसिंह ने किए थे। प्रश्न संख्या पाँच सौ सतासी, भारतीय संविधान में पहला संशोधन कब किया गया था? तो भारतीय संविधान में पहला संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में किया गया था। प्रश्न संख्या पाँच सौ अठासी, डुरंड कप किस खेल से संबंधित है? तो फुटबॉल से संबंधित है डुरंड कप। प्रश्न संख्या पाँच सौ नवासी, सन उन्नीस सौ सात में शुरू किया गया साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया था? तो रुडयार्ड किपलिंग को दिया गया था। प्रश्न संख्या पाँच सौ नब्बे, किसके शासनकाल में मोरक्को का यात्री इब्न बतूता भारत आया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के समय में आया था। प्रश्न संख्या पाँच सौ इक्यानवे, भारत के पहले कानून मंत्री कौन थे? तो भारत के सबसे पहले कानून मंत्री डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, जिन्होंने संविधान की रचना की थी। प्रश्न संख्या पाँच सौ बिरानवे, अभिज्ञान शाकुंतलम के लेखक कौन थे? अभिज्ञान शाकुंतलम के लेखक कालिदास थे। प्रश्न संख्या पाँच सौ तिरानवे, श्रमिक दिवस कब मनाया जाता है? तो श्रमिक दिवस एक मई को हर वर्ष मनाया जाता है। प्रश्न संख्या पाँच सौ चौरानवे, ओडिसी, यहाँ नाम से ही स्पष्ट है, ओडिसी किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? ओडिसी नाम है और ये ओडिशा का लोक नृत्य है या शास्त्रीय नृत्य बोलिए। प्रश्न संख्या पाँच सौ पंचानवे, भाखड़ा बांध किस नदी पर बनाया गया? तो भाखड़ा बांध जो है वह सतलज नदी पर बनाया गया था, जिसको सतलुज नदी भी बोलते हैं। प्रश्न संख्या पाँच सौ छियानवे, भारत का क्षेत्रफल कितना है? तो भारत का क्षेत्रफल बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। प्रश्न संख्या पाँच सौ संतानवे, अमेरिका के अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा पर परमाणु बम कब गिराया था? तो जापान के हिरोशिमा पर 6 अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस को बम गिराया गया था। और अगर नागासाकी की बात की जाए तो वहाँ पर 9 अगस्त, यही डेट 9 अगस्त 1945 को बम गिराया गया था नागासाकी पर। प्रश्न संख्या पाँच सौ अंठानवे, राष्ट्रपति चुनाव में कौन वोट डालता है? तो राष्ट्रपति का जब चुनाव होता है तो संसद तथा राज्य विधानसभाओं के चुने हुए सदस्य वोट डालते हैं वहाँ पर। प्रश्न संख्या पाँच सौ निन्यानवे, हरियाणा के पहले राज्यपाल कौन थे? तो हरियाणा के पहले राज्यपाल धर्मवीर भारती थे, सॉरी धर्मवीर थे। प्रश्न संख्या छः सौ, उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाने वाली काल्पनिक रेखा क्या कहलाती है? तो वो देशांतर रेखा कहलाती है।
छः सौ एक क्वेश्चन नंबर कहता है, महात्मा गांधी की हत्या कब और किसने की थी? महात्मा गांधी की हत्या 30 जनवरी 1948 ईस्वी को हुआ था और नाथूराम गोडसे के द्वारा किया गया था यह हत्या। प्रश्न संख्या 602, भारत में कौन सा अनाज सबसे ज़्यादा खाया जाता है? तो भारत में सबसे ज़्यादा खाया जाने वाला अनाज चावल है। प्रश्न संख्या 603, थल सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो थल सेना दिवस 15 जनवरी को मनाया जाता है हर वर्ष। प्रश्न संख्या 604, राजस्थान के माउंट आबू स्थित दिलवाड़ा के मंदिर किस धर्म से संबंधित है? तो वो जैन धर्म से संबंधित है दिलवाड़ा का मंदिर। कहाँ है? तो माउंट आबू में स्थित है दिलवाड़ा का जो मंदिर है। प्रश्न संख्या 605, हीराकुंड बांध किस नदी पर बनाया गया? तो वो महानदी पर बनाया गया था हीराकुंड बांध। प्रश्न संख्या 606, दिल्ली स्थित जामा मस्जिद किसने बनवाई थी? तो वो शाहजहां ने बनवाया था। और अगर ताजमहल की बात की जाए तो ताजमहल भी शाहजहां ने बनाया था, वो कि आगरा में है, आगरा यूपी में है। और अगर लाल किला की बात की जाए तो लाल किला का निर्माण भी शाहजहां ने ही करवाया था। प्रश्न संख्या 607, शांति काल का सर्वोच्च सैन्य पुरस्कार कौन सा है? तो वो अशोक चक्र है। प्रश्न संख्या 608, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये करनाल में स्थित है। करनाल कहाँ है? तो हरियाणा राज्य में स्थित है करनाल। प्रश्न संख्या 609, भगवान बुद्ध द्वारा सारनाथ में दिया गया पहला प्रवचन बौद्ध धर्म में क्या कहलाता है? तो धर्म चक्र प्रवर्तन कहलाता है बौद्ध धर्म में। प्रश्न संख्या 610, वायु वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? तो वायुसेना दिवस 8 अक्टूबर को मनाया जाता है हर वर्ष। प्रश्न संख्या 611, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है ये क्वेश्चन। 1526, 1556 और 1761 के तीन ऐतिहासिक युद्ध किस नगर में हुए थे? तो वो पानीपत में हुआ था। पानीपत कहाँ है? तो हरियाणा में है। ये जो हुआ था पानीपत का प्रथम युद्ध, ये 1556 ईस्वी में पानीपत का द्वितीय विश्व युद्ध और पानीपत का तृतीय युद्ध 1761 ईस्वी में हुआ था। ये ये तीनों ईस्वी कम से कम आप जरूर याद रख लीजिएगा। प्रश्न संख्या 612, हाल ही में किस राज्य से अलग तरीके तेलंगाना राज्य बना, यानी कि किस राज्य से अलग होकर तेलंगाना राज्य बना था? तो वो तेलंगाना राज्य बना था आंध्र प्रदेश से अलग होकर। प्रश्न संख्या 613, भारत के पश्चिमी तट पर कौन सा नगर सागर है? तो अरब सागर स्थित है भारत के पश्चिमी तट पर। प्रश्न संख्या पाँच छः सौ चौदह, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में है। पेरिस कहाँ है? तो फ्रांस में स्थित है पेरिस।
प्रश्न संख्या छह सौ पंद्रह, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई थी? तो विश्व व्यापार संगठन की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में हुई थी। प्रश्न संख्या छह सौ सोलह, शिक्षा की किंडरगार्टन पद्धति किसकी देन है? शिक्षा की जो किंडरगार्टन पद्धति है वो फ्रोबेल के देन है। प्रश्न संख्या छह सौ सत्रह, एनसीईआरटी की स्थापना कब हुई थी? तो एनसीईआरटी की स्थापना उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में हुआ था। प्रश्न संख्या छह सौ अठारह, तानसेन किसके दरबार के संगीतज्ञ था? तो तानसेन अकबर के दरबार में संगीतज्ञ थे। प्रश्न संख्या छह सौ उन्नीस, कौन चार वर्ष तक अकबर का संरक्षक रहा? तो वह बैरम खां था, चार वर्ष तक इसका संरक्षक अकबर का। प्रश्न संख्या छह सौ बीस, पंडित रविशंकर का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो वो सितार बजाते थे पंडित रविशंकर। प्रश्न संख्या छह सौ इक्कीस, पेनाल्टी कॉर्नर का संबंध किस खेल से है? तो वो हॉकी में प्रयुक्त होता है पेनाल्टी कॉर्नर शब्द। प्रश्न संख्या छह सौ बाईस, उत्तरी भारत में सदियों सॉरी सर्दियों में वर्षा का कारण क्या है? तो सर्दियों में वर्षा होता है उत्तरी भारत में पश्चिमी विक्षोभ के कारण। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में। प्रश्न संख्या छह सौ तेईस, देवधर ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो देवधर ट्रॉफी का संबंध क्रिकेट से है। प्रश्न संख्या छह सौ चौबीस, रूस की मुद्रा कौन सी है? तो रूस की मुद्रा रूबल है। जिस तरह अपने भारत की इंडिया भारत की जो रुपया वो रुपया कहलाता है, श्रीलंका में रुपया बोला जाता है, ठीक उसी तरह रूस में रूबल बोला जाता है उसको। प्रश्न संख्या छह सौ पच्चीस, सिंधु घाटी सभ्यता की प्रसिद्ध बंदरगाह कौन सा है? तो उस वहाँ के बंदरगाह जो लोथल है। प्रश्न संख्या छह सौ छब्बीस, जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर ऋषभ देव थे। जैन धर्म में कुल चौबीस तीर्थंकर हुए थे और चौबीसवां कौन थे? तो वो महावीर स्वामी थे। चौबीसवां और ये अंतिम तीर्थंकर थे महावीर स्वामी। प्रश्न संख्या छह सौ सत्ताईस, गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था। लुम्बिनी कहाँ है? तो नेपाल में स्थित है लुम्बिनी। प्रश्न संख्या छह सौ अट्ठाईस, भगवान महावीर जैन धर्म के कौन से तीर्थंकर थे? तो मैंने अभी बताया है वो चौबीसवें तीर्थंकर थे। प्रश्न संख्या छह सौ उनतीस, भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी? तो भारत की पहली महिला राष्ट्रपति प्रतिभा देवी सिंह पाटिल थी। प्रश्न संख्या छह सौ तीस, कटक किस नदी पर बसा है? तो कटक महानदी पर बसा है। प्रश्न संख्या छह सौ इकतीस, बाइनरी भाषा में कितने अक्षर होते हैं? तो बाइनरी भाषा में दो अक्षर होते हैं। प्रश्न संख्या छह सौ बत्तीस, लैन एल ए एन का विस्तार क्या होगा, यानी कि का फुल फॉर्म क्या होता है? तो लैन का full form local area network होता है। प्रश्न संख्या छह सौ तैंतीस, गौतम बुद्ध की मृत्यु कहाँ हुई थी? गौतम बुद्ध की मृत्यु कुशीनगर में हुई थी। प्रश्न संख्या छह सौ चौंतीस, गोवा पुर्तगाली शासन से कब आज़ाद हुआ था? तो उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में आज़ाद हुआ था गोवा पुर्तगाली शासन से।
प्रश्न संख्या छः सौ पैंतीस, बक्सर का युद्ध कब और किस कब हुआ और जिसके परिणाम स्वरूप अंग्रेजों का बंगाल, बिहार और उड़ीसा पर अधिकार हो गया था? तो सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ था बक्सर का युद्ध। इसी युद्ध के परिणाम स्वरूप अंग्रेजों ने बिहार, बंगाल और उड़ीसा पर अपना अधिकार जमा लिया था। प्रश्न संख्या छः सौ छत्तीस, रेगुलेटिंग एक्ट कब लागू हुआ था? तो रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में लागू हुआ था। प्रश्न संख्या छः सौ सैंतीस, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद अंग्रेजों ने मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर को कैद करके कहाँ भेजा? तो वह बर्मा भेजे थे बहादुर शाह जफर को। और बर्मा कहाँ है? तो ये म्यांमार में स्थित है बर्मा। प्रश्न संख्या छः सौ अड़तीस, गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे? तो ये नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी को लौटे थे। प्रश्न संख्या छः सौ उनचालीस, भारत की पहली बोलती फिल्म कौन सी थी? तो भारत की पहली बोलती फिल्म आलम आरा थी। प्रश्न संख्या छः सौ चालीस, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो विश्व में भारत का स्थान सातवां रैंक पर आता है क्षेत्रफल की दृष्टि से। प्रश्न संख्या छः सौ इकतालीस, भारत की स्थलीय सीमा कितनी है? तो भारत की स्थलीय सीमा जो है वो पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर है। प्रश्न संख्या छः सौ बयालीस, भारत का पूर्व से पश्चिम तक विस्तार कितना है? तो पूर्व से पश्चिम तक विस्तार उनतीस सौ तैंतीस यानी कि दो हजार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर है। प्रश्न संख्या छः सौ तैंतालीस, तिरंगे झंडे को संविधान सभा ने कब राष्ट्रीय झंडे के रूप में अपनाया? तो ये बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया था। प्रश्न संख्या छः सौ चौवालीस, जनगण मन को संविधान सभा ने राष्ट्रगान कब घोषित किया था? तो ये चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास ईस्वी को राष्ट्रीय गान घोषित किया गया था जनगण मन को। और जनगण मन किसने लिखा? तो ये रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया था राष्ट्रगान को। प्रश्न संख्या छः सौ पैंतालीस, खुदा बख्श पुस्तकालय कहाँ स्थित है? तो ये पुस्तकालय पटना में स्थित है। पटना कहाँ है? तो बिहार राज्य में स्थित है पटना, बिहार की राजधानी है पटना। प्रश्न संख्या छः सौ छियालीस, सत्रह सौ चौरासी में कोलकाता में किसने एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी? तो वह विलियम जोन्स के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या छः सौ सैंतालीस, बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? तो बैंकों का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में किया गया था। प्रश्न संख्या छः सौ अड़तालीस, किस संविधान संशोधन द्वारा छः से चौदह वर्ष की आयु के बच्चों के लिए शिक्षा का मौलिक अधिकार बनाया गया? यानी शिक्षा को मौलिक अधिकार बनाया गया था, वो क्या संविधान संशोधन था? वो जो था छियासीवां संविधान संशोधन था जिसके अंतर्गत बनाया गया था। प्रश्न संख्या छः सौ उनचास, किस मौलिक अधिकार को चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा हटा दिया गया था? तो वह संपत्ति का अधिकार को हटा दिया गया था संविधान के चौवालीसवें संविधान संशोधन में। प्रश्न संख्या छः सौ पचास, तेईस दशमलव पाँच डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा क्या कहलाती है? तो वह कर्क रेखा कहलाती है।
अभी तक आप लोगों को वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो आप लोग से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो से जुड़ सकें और अपना एग्जाम की तैयारी कर सकें। चलिए देखते हैं प्रश्न संख्या छः सौ इक्यावन, सशस्त्र सेना झंडा दिवस कब मनाया जाता है? ये सात दिसंबर को मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष। प्रश्न संख्या छः सौ बावन, भारत पाक सीमा रेखा किस नाम से पुकारी जाती है? तो वो रेड क्लिफ रेखा के नाम से पुकारी जाती है। प्रश्न संख्या छः सौ तिरपन, भारत में एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ है? तो वो बैरन द्वीप में स्थित है। बैरन द्वीप कहाँ है? तो वो अंडमान निकोबार में स्थित है। प्रश्न संख्या छः सौ चौवन, किस भारतीय राज्य की दो राजधानियां हैं? तो वो जम्मू कश्मीर की दो राजधानियां थी, हालांकि अब तो नहीं है, लेकिन जम्मू कश्मीर की दो राजधानियां पहले थी। प्रश्न संख्या छः सौ पचपन, अमेरिका ने कौन सा राज्य अठारह सौ सड़सठ में रूस से खरीदा था? तो अलास्का राज्य को अमेरिका ने खरीदा था। किससे? तो रूस से। कब खरीदा था? तो अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में। एक क्वेश्चन से तीन क्वेश्चन बन रहा है, इस सभी क्वेश्चन का आप लोग ध्यान से पढ़िए और याद रखिए। प्रश्न संख्या छः सौ छप्पन, विश्व विकलांग दिवस कब मनाया जाता है? यह हर वर्ष तीन दिसंबर को मनाया जाता है विश्व विकलांग दिवस। प्रश्न संख्या छः सौ सत्तावन, हॉपमैन कप किस खेल से संबंधित है? ये टेनिस से संबंधित है हॉपमैन कप। प्रश्न संख्या छः सौ अंठावन, नवगठित तेलंगाना राज्य का पहला मुख्यमंत्री कौन है? तो पहला मुख्यमंत्री जो बना था तेलंगाना राज्य का वो चंद्रशेखर राव बना था सबसे पहले मुख्यमंत्री। प्रश्न संख्या छः सौ उनसठ, भारत श्रीलंका के बीच कौन सी खाड़ी है? तो मन्नार की खाड़ी स्थित है भारत और श्रीलंका के बीच। प्रश्न संख्या छः सौ साठ, अरावली पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो गुरु शिखर चोटी है जिसकी सबसे ऊंची है अरावली पर्वतमाला की। प्रश्न संख्या छः सौ इकसठ, किस देश की समुद्री सीमा सबसे बड़ी है? तो कनाडा की समुद्री सीमा सबसे बड़ी है। प्रश्न संख्या छः सौ बाईस, किस देश की स्थल सीमा सबसे बड़ी है? तो वो चीन की स्थल सीमा सबसे बड़ी है। प्रश्न संख्या छः सौ छः सौ तिरसठ, म्यांमार जो कि बर्मा में स्थित है की मुद्रा क्या कहलाती है? यानी कि कौन सी मुद्रा? तो वो कयात कहलाती है वहाँ की मुद्रा को, वहाँ की रुपया को। प्रश्न संख्या छः सौ चौंसठ, मौसम संबंधी परिवर्तन वायुमंडल के किस परत में होते हैं? तो वो क्षोभ मंडल में होता है मौसम संबंधी परिवर्तन। प्रश्न संख्या छः सौ पैंसठ, संसार का सबसे बड़ा सागर कौन सा है? तो दक्षिण चीन सागर है संसार का सबसे बड़ा सागर। प्रश्न संख्या छः सौ छियासठ, गौतम बुद्ध द्वारा उनतीस वर्ष की आयु में गृह त्याग की घटना क्या कहलाता है? तो वह महाभिनिष्क्रमण कहलाती है, उस घटना को बोलते हैं। प्रश्न संख्या छः सौ सड़सठ, भारत में पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन करने वाला सर्वोच्च निकाय कौन सा है? तो वह राष्ट्रीय विकास परिषद है।
प्रश्न संख्या छः सौ अड़सठ, भारत के किस राज्य की सीमा चीन, नेपाल और भूटान से मिलती है? तो वह सिक्किम है, जिसकी सीमा चीन, नेपाल और भूटान से मिलती है। प्रश्न संख्या छः सौ उनहत्तर, नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो सिक्किम राज्य में स्थित है नाथुला दर्रा। प्रश्न संख्या छः सौ सत्तर, उन्नीस सौ बारह में अल हिलाल समाचार पत्र किसने शुरू किया था? तो वो जो शुरू किए थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा शुरू किया गया था। कब किया गया था? तो उन्नीस सौ बारह ईस्वी में। ये डेट को भी आप याद रखिए ईस्वी को, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन भी। प्रश्न संख्या छः सौ इकहत्तर, महान चिकित्सक चरक किसके दरबार में रहते थे? तो कनिष्क के दरबारी थे चरक। प्रश्न संख्या छः सौ बहत्तर, भारत में मेट्रो पुरुष कौन कहलाते हैं? तो भारत में मेट्रो पुरुष श्रीधरन कहलाते हैं। प्रश्न संख्या छः सौ तिहत्तर, भारत के स्वतंत्रता के समय कांग्रेस अध्यक्ष कौन थे? तो उस समय के कांग्रेस अध्यक्ष जे बी कृपलानी थे। प्रश्न संख्या छः सौ चौहत्तर, कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ था? ये उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में हुआ था। प्रश्न संख्या छः सौ पचहत्तर, पानीपत का तीसरा युद्ध किनके बीच हुआ था? तो ये मराठों और अहमद शाह अब्दाली के बीच लड़ा गया था। कब लड़ा गया था? तो सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में लड़ा गया था, जो कि मैंने पिछले क्वेश्चन शायद बताया इसी वीडियो में। प्रश्न संख्या छः सौ छिहत्तर, आरबीआई के नए नियमों के अनुसार चेक और बैंक ड्राफ्ट की वैधता कितने समय तक होती है? तो तीन महीना का होता है। प्रश्न संख्या छः सौ सतहत्तर, सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो एन एच सेवन है, जो कहाँ से कहाँ तक जाती है? तो ये वाराणसी से कन्याकुमारी तक की का मार्ग है। प्रश्न संख्या छः सौ अठहत्तर, संगमरमर किसका परिवर्तित रूप है? तो चूना पत्थर का परिवर्तित रूप है संगमरमर। प्रश्न संख्या छः सौ उनासी, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो वो जिनेवा में स्थित है। जिनेवा कहाँ है? तो स्विट्जरलैंड में है। प्रश्न संख्या छः सौ अस्सी, चौरी चौरा कांड के बाद महात्मा गांधी ने कौन सा आंदोलन स्थगित कर दिया था? तो असहयोग आंदोलन को महात्मा गांधी ने स्थगित कर दिया था चौरी चौरा घटना के बाद। प्रश्न संख्या छः सौ इक्यासी, केरल के तट को क्या कहते हैं? तो केरल के तट को क्या कहते हैं? तो वो मालाबार तट का बोला जाता है उसको। प्रश्न संख्या छः सौ बिरासी, जेंद अवेस्ता किस धर्म की धार्मिक पुस्तक है? तो वो पारसी धर्म की धार्मिक पुस्तक है। प्रश्न संख्या छह सौ तिरासी, भारत का राष्ट्रगान सबसे पहले कब गाया गया था? तो भारत का राष्ट्रगान सबसे पहले 1911 ईस्वी में गाया गया था और ये कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। प्रश्न संख्या छह सौ चौरासी, पानी का रासायनिक सूत्र क्या है? तो पानी का रासायनिक सूत्र एच टू ओ होता है, इस तरह से होता है एच टू ओ। प्रश्न संख्या छह सौ पचासी, प्रकृति में पाया जाने वाला कठोरतम पदार्थ कौन सा है? तो प्रकृति में पाया जाने वाला कठोरतम पदार्थ जो है वह हीरा होता है। प्रश्न संख्या छह सौ छियासी, समुद्री जल में लवण की औसत मात्रा कितनी होती है? तो तीन दशमलव पाँच प्रतिशत होती है लवण की औसत मात्रा। प्रश्न संख्या छह सौ सतासी, राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो प्रधानमंत्री होते हैं राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष। प्रश्न संख्या छह सौ अठासी, सिकंदर ने भारत पर कब आक्रमण किया था? तो सिकंदर भारत पर 326 ईसा पूर्व जिसको बोलते हैं उसको बीसी बोलते हैं, ईसा पूर्व में हमला किया था। प्रश्न संख्या छह सौ नवासी, भारत का संविधान कितने समय में तैयार हुआ था? तो भारत का संविधान दो साल ग्यारह माह अठारह दिन में तैयार हुआ था बनकर। प्रश्न संख्या छह सौ नब्बे, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य किस देश के संविधान से लिए गए थे? तो वो अमेरिकी संविधान से लिया गया था। प्रश्न संख्या छह सौ इक्यानवे, संविधान की किस धारा के अंतर्गत राज्यपाल किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने की सिफारिश करता है? तो वह धारा तीन सौ छप्पन के तहत सिफारिश करता है राष्ट्रपति। प्रश्न संख्या छह सौ बिरानवे, प्रोटॉन की खोज किसने की थी? तो प्रोटॉन की खोज रदरफोर्ड के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या छह सौ तिरानवे, भारत में प्रथम परमाणु बिजली घर कहाँ स्थापित किया गया था? तो तारापुर में स्थापित किया गया था। प्रश्न संख्या छह सौ चौरानवे, शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? तो रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या छह सौ पंचानवे, अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुआ था? तो अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में शुरू हुआ था। प्रश्न संख्या छह सौ छियानवे, गौतम बुद्ध द्वारा देह त्याग की घटना क्या कहलाती है? तो यह महापरिनिर्वाण की घटना कहलाती है। प्रश्न संख्या छह सौ संतानवे, प्रथम बौद्ध काउंसिल कब और कहाँ और किसके शासनकाल में हुई थी? तो कब हुआ था? तो ये चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था। और कहाँ हुआ था? तो ये राजगृह में हुआ था। और किसके शासनकाल में? उस समय शासनकाल अजातशत्रु का था। प्रश्न संख्या छः सौ अंठानवे, सूर्य की सतह का तापमान कितना होता है? तो सूर्य की सतह का तापमान जो होता है वह छः हजार डिग्री सेल्सियस होता है। प्रश्न संख्या छः सौ निन्यानवे, सवाना घास के मैदान किस महाद्वीप में है? तो वो अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। प्रश्न संख्या किस संविधान संशोधन द्वारा पंचायती राज व्यवस्था लागू की गई थी? तो वो तिहत्तरवीं संविधान संशोधन था। क्वेश्चन नंबर सात सौ एक, राष्ट्रपति यदि इस्तीफा देना चाहे तो किसे सौंपेगा? तो राष्ट्रपति अपना इस्तीफा उपराष्ट्रपति को सौंपता है। और राष्ट्रपति बनने के लिए किसी भी व्यक्ति की आयु कम से कम पैंतीस वर्ष की होनी चाहिए। प्रश्न संख्या सात सौ दो, किस राज्य में लोकसभा की सर्वाधिक सीटें हैं? तो उत्तर प्रदेश राज्य में लोकसभा की सबसे अधिक सीट है। कितनी है? तो अस्सी सीट है लोकसभा की उत्तर प्रदेश में। प्रश्न संख्या सात सौ तीन, भगवान महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो भगवान महावीर का जन्म हुआ था कुंडग्राम में हुआ था। कुंडग्राम कहाँ है? तो वैशाली में स्थित है। प्रश्न संख्या सात सौ चार, चौथी बौद्ध काउंसिल कब, कहाँ और किसके संरक्षण में हुई थी? ये अंठानवे एडी में हुई थी, कुंडलवन में हुआ था। कुंडलवन कहाँ है? तो जम्मू कश्मीर में स्थित है। यहाँ पे कंफ्यूज होने वाली बात है कि कुंडग्राम और कुंडलवन, कुंड कुंडलवन जो है जम्मू कश्मीर में स्थित है और कुंडग्राम वैशाली में स्थित है। यहाँ पे आप लोग कंफ्यूज मत होना। प्रश्न संख्या सात सौ पाँच, पृथ्वी अपनी धुरी पर कितने कोण पर झुकी है? तो ये तेईस दशमलव पाँच डिग्री कोण पर झुकी हुई है पृथ्वी। प्रश्न संख्या सात सौ छः, वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होती है? तो इक्कीस प्रतिशत होती है ऑक्सीजन की मात्रा वायुमंडल में। प्रश्न संख्या सात सौ सात, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कितनी होती है? तो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत होती है वायुमंडल में। और अगर नाइट्रोजन की बात की जाए तो नाइट्रोजन की मात्रा अठहत्तर प्रतिशत होती है वायुमंडल में। प्रश्न संख्या सात सौ आठ, ब्रॉड गेज रेलवे लाइन की चौड़ाई कितनी होती है? तो इसकी चौड़ाई एक दशमलव छः सात छः मीटर होती है। प्रश्न संख्या सात सौ नौ, भारत में पशुओं का सबसे बड़ा मेला कहाँ लगता है? तो भारत में सबसे बड़ा पशुओं का मेला सोनपुर में लगता है। सोनपुर कहाँ है? तो बिहार राज्य में स्थित है। प्रश्न संख्या सात सौ दस, अड़तीसवीं पैरेलल किन दो देशों को बांटती है? ये उत्तर और दक्षिण कोरिया को विभाजित करती है। प्रश्न संख्या सात सौ ग्यारह, अष्टाध्यायी किसने लिखी थी? तो अष्टाध्यायी पाणिनि के द्वारा लिखा गया पुस्तक है। प्रश्न संख्या सात सौ बारह, बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? तो बल्ब का फिलामेंट टंगस्टन का बना होता है। देखिए ये एक हज़ार प्रश्नों का जो संग्रह चल रहा है, यह पास जी के जी एस दोनों क्वेश्चन मिलेगा। लेकिन आपको अगर केवल जी एस यानी कि General science का क्वेश्चन देखना है तो आपको प्लेलिस्ट में जाना होगा और यहाँ पे स्पेशल science 500 करके एक लिंक मिलेगा प्लेलिस्ट में, प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहाँ पे आप देख सकते हैं। उस पर क्लिक करके, वहाँ पे केवल और केवल साइंस है 500। प्रश्न संख्या 713, तीसरी बौद्ध काउंसिल कब, कहाँ और किसके शासन संरक्षण में हुआ था? ये 250 बीसी में हुआ था, जिसको ईसापूर्व बोलते हैं। कहाँ हुआ था? तो पाटलिपुत्र में हुआ था और अशोक के शासनकाल में हुआ था। प्रश्न संख्या 714, त्रिपिटक किस धर्म के ग्रंथ हैं और किस भाषा में लिखे गए हैं? तो त्रिपिटक जो है बौद्ध धर्म का ग्रंथ है और ये पाली भाषा में लिखी गई है। प्रश्न संख्या 715, भारतीय प्रायद्वीपीय का क्या नाम है? ये दक्कन का पठार नाम है भारतीय प्रायद्वीप का। प्रश्न संख्या 716, गुजरात से गोवा तक समुद्री तट क्या कहलाता है? ये कोंकण कहलाता है। गुजरात से समुद्री तट तक, यानी कि गोवा का जो समुद्री तट है वहाँ तक कोंकण कहलाता है। प्रश्न संख्या 717, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में कितने द्वीप हैं? तो यहाँ पे कुल 324 द्वीप है अंडमान निकोबार में। प्रश्न संख्या 718, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा कौन से दो शब्द प्रस्तावना में जोड़े गए? तो दो शब्द धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी था। बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? तो ये 1978 ईस्वी में हुआ था। ये ईस्वी आप याद रख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्रश्न संख्या 719, एक रुपये के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? तो एक रुपये के नोट पर सचिव वित्त मंत्रालय के हस्ताक्षर होते हैं। प्रश्न संख्या 720, संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम अवधि कितनी हो सकती है? तो वह छः मास की होती है अधिकतम अवधि। प्रश्न संख्या 721, ऋतुसंहार, कुमार संभव, रघुवंशम किन की रचनाएं हैं? तो ये तीन महत्वपूर्ण पुस्तक हैं जो कि कालिदास के द्वारा रचित पुस्तक है। प्रश्न संख्या 722, जनता और एलोरा की गुफाएं कहाँ स्थित है? ये औरंगाबाद में जनता और एलोरा गुफाएं दोनों है। ये औरंगाबाद कहाँ है? तो महाराष्ट्र में स्थित है। प्रश्न संख्या 723, महाबलीपुरम के रथ मंदिर किसने बनवाए थे? ये पल्लव राजा नरसिंह वर्मन ने बनवाया था। प्रश्न संख्या 724, भारत के कितने प्रतिशत भूभाग पर वन है? तो भारत के 19% भूभाग पर मात्र वन है। प्रश्न संख्या 725, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो ये नैनीताल के पास स्थित है। नैनीताल कहाँ है? तो वो उत्तराखंड राज्य में स्थित है नैनीताल। प्रश्न संख्या 726, birdie, eagle, bogey, par, tee, hole in one, ये सारे शब्द यहाँ की 1 2 3 4 5 6, 6 क्वेश्चन का आंसर आपको एक क्वेश्चन में मिलेगा। ये सब जो है किस खेल से संबंधित है? तो अगर आपको क्वेश्चन इस तरह से नहीं पूछा जाता, क्वेश्चन आपसे इस तरह से पूछा जाता है कि होल इन वन शब्द किस खेल से संबंधित है, कभी पूछा जाएगा ईगल किस खेल से संबंधित है, तो यहाँ पे सारे का आंसर गोल्फ होगा। अगर आप ये छः शब्द को याद रखिएगा तो आपको आसानी होगा कि छः क्वेश्चन आपको याद हो जाएगा ऐसे में। प्रश्न संख्या 727, सांभर झील किस जिससे नमक बनता है किस राज्य में है? तो राजस्थान राज्य में है सांभर झील। प्रश्न संख्या सात सौ अट्ठाईस, गुलाम वंश का कौन सा शासक चौगान यानी पोलो खेलते समय घोड़े से गिरकर मृत्यु को प्राप्त हुआ था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक था। गुलाम वंश का संस्थापक भी कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही ऐबक ही ने किया गुलाम वंश का स्थापना। प्रश्न संख्या सात सौ उनतीस, गीत गोविंद किसने लिखी थी? तो ये जयदेव के द्वारा लिखा गया पुस्तक था गीत गोविंद। प्रश्न संख्या सात सौ तीस, खजुराहो के मंदिर किस वंश के शासकों ने बनवाए थे? तो ये चंदेल शासक ने बनवाया था खजुराहो का मंदिर। प्रश्न संख्या सात सौ इकतीस, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब और किसने की थी? तो ये तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हुआ था, हरिहर और बुक्का ने किया था। ये दोनों भाई थे, हरिहर और बुक्का। प्रश्न संख्या सात सौ बत्तीस, घना पक्षी विहार कहाँ स्थित है? तो यह भरतपुर में स्थित है। भरतपुर कौन किस राज्य में है? तो ये राजस्थान में स्थित है। प्रश्न संख्या सात सौ तैंतीस, भारत में जंगली गधे कहाँ पाए जाते हैं? तो भारत में जंगली गधे जो पाए जाते हैं वो कच्छ के रण में पाए जाते हैं। कच्छ के रण कहाँ स्थित है? तो वो गुजरात राज्य में स्थित है। प्रश्न संख्या सात सौ चौंतीस, मीन कैम्प यानी कि मेरा संघर्ष किसकी जीवनी है? तो ये अडोल्फ हिटलर की जीवनी को लिखा गया था मीन कैम्प नाम से। प्रश्न संख्या सात सौ पैंतीस, दास कैपिटल किन की रचना है? तो वह कार्ल मार्क्स की रचना है दास कैपिटल। प्रश्न संख्या सात सौ छत्तीस, महमूद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर को कब लूटा था? तो ये दस सौ पच्चीस ईस्वी में आक्रमण किया था और उसी में लूटा था सोमनाथ मंदिर को। सोमनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? तो सौराष्ट्र में स्थित है सोमनाथ मंदिर। प्रश्न संख्या सात सौ सैंतीस, कौन सा अभ्यारण्य एक सींग वाले गैंडों के लिए प्रसिद्ध है? तो वो काजीरंगा अभ्यारण्य है जो कि एक सींग वाले गैंडों के लिए प्रसिद्ध है। वो कहाँ स्थित है? तो असम राज्य में स्थित है। प्रश्न संख्या सात सौ अड़तीस, रिपब्लिक पुस्तक किसने लिखी? तो रिपब्लिक पुस्तक प्लेटो के द्वारा लिखा गया था। प्रश्न संख्या सात सौ उनचालीस, तैमूर लंग ने दिल्ली को कब लूटा? तो तैमूर लंग तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में दिल्ली को लूटा था। प्रश्न संख्या सात सौ चालीस, ओलंपिक खेलों में हॉकी कब शामिल किया गया था? तो हॉकी को ओलंपिक खेलों में उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में शामिल किया गया था। और कहाँ पे किया गया था? कि ये हॉलैंड में किया गया था। एम्स्टर्डम जो कि हॉलैंड में स्थित है, ये उस फील्ड का नाम है एम्स्टर्डम, ये हॉलैंड में स्थित है। इसी में ओलंपिक खेल में शामिल किया गया था। सबसे पहले कब किया गया था? तो वो उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में किया गया था। प्रश्न संख्या सात सौ इकतालीस, शेरशाह सूरी को कहाँ दफनाया गया? तो शेरशाह सूरी को सासाराम में दफनाया गया था। सासाराम कहाँ स्थित है? तो वो बिहार में स्थित है सासाराम। प्रश्न संख्या सात सौ बयालीस, न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चेडविक के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या सात सौ तैंतालीस, परमाणु रिएक्टर में मंदक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? तो भारी पानी और ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है मंदक के रूप में। प्रश्न संख्या सात सौ चौवालीस, विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? तो वो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। सबसे बड़ा महाद्वीप की बात की जाए तो वो एशिया महाद्वीप है। प्रश्न संख्या सात सौ पैंतालीस, एनसीसी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो एनसीसी की स्थापना 1948 ईस्वी में हुई थी। प्रश्न संख्या सात सौ छियालीस, अमजद अली खान कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? तो वह सरोद बजाते थे। प्रश्न संख्या सात सौ सैंतालीस, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो वो जोग या गरसोप्पा जलप्रपात है, जो कहाँ स्थित है? तो वह शरावती नदी पर स्थित है। शरावती नदी कर्नाटक राज्य में स्थित है। प्रश्न संख्या सात सौ अड़तालीस, चंद्रमा की पृथ्वी से दूरी कितनी है? तो वो तीन लाख पचासी हजार किलोमीटर दूरी है चंद्रमा की पृथ्वी से। प्रश्न संख्या सात सौ उनचास, विश्व का सबसे कम जनसंख्या वाला देश कौन सा है? तो वेटिकन सिटी है, विश्व का सबसे कम जनसंख्या वाला देश। प्रश्न संख्या सात सौ पचास, भारत में सोने की खान कहाँ है? वो कोलार में स्थित है सोना का खान। कोलार कहाँ है? तो कर्नाटक राज्य में स्थित है। प्रश्न संख्या सात सौ इक्यावन, भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो वो बारह अनुसूचियां हैं भारतीय संविधान में। प्रश्न संख्या सात सौ बावन, सूर्य का प्रकाश चंद्रमा से पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लेता है? तो सूर्य का प्रकाश एक दशमलव तीन सेकेंड लेता है चंद्रमा से पृथ्वी तक, न कि सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने में। ये सूर्य से पहुंचता है चंद्रमा पर और फिर चंद्रमा से पृथ्वी तक पहुंचने में इसको एक मिनट तीन सेकेंड लगता है। प्रश्न संख्या सात सौ तिरपन, पन्ना जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है, पन्ना की खान किसके लिए प्रसिद्ध है? तो वह हीरा के लिए प्रसिद्ध है, वहाँ पे सबसे ज़्यादा हीरा उत्पादन होता है। प्रश्न संख्या सात सौ चौवन, नील नदी की उपहार कौन सा देश कहलाता है? तो नील नदी का उपहार मिस्र कहलाता है। प्रश्न संख्या सात सौ पचपन, जय जवान जय किसान जय विज्ञान का नारा किसने दिया? तो अटल बिहारी वाजपेयी के द्वारा दिया गया था ये नारा, जय जवान जय किसान जय विज्ञान का। प्रश्न संख्या सात सौ छप्पन, घाना देश का पुराना नाम क्या है? तो घाना देश का पुराना नाम गोल्ड कोस्ट है, यानी कि गोल्ड कोस्ट का पुराना नाम है और वर्तमान में जो इसका नाम है वो घाना है। प्रश्न संख्या सात सौ संतावन, उस्ताद जाकिर हुसैन का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो वो तबला बजाते थे उस्ताद जाकिर हुसैन। प्रश्न संख्या सात सौ अंठावन, अमेरिका की खोज किसने की थी? तो अमेरिका की खोज चौदह सौ बिरानवे ईस्वी में क्रिस्टोफर कोलंबस के द्वारा किया गया था, क्रिस्टोफर कोलंबस। प्रश्न संख्या सात सौ उनसठ, वंदे मातरम को सर्वप्रथम कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया गया था? तो कांग्रेस के अठारह सौ छियानवेवां अधिवेशन में गाया गया था। और अगर राष्ट्रगान जनगणमन की बात की जाए तो ये कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में गाया गया था। प्रश्न संख्या सात सौ साठ, सापेक्षता का सिद्धांत किसने खोजा था? तो सापेक्षता का सिद्धांत वो एल्बर्ट आइंस्टीन के द्वारा खोजा गया था। प्रश्न संख्या सात सौ इकसठ, वायुयान की खोज किसने की? तो वायुयान की खोज ओलिवर और विलिवर राइट बंधु के द्वारा किया गया था।
प्रश्न संख्या सात सौ बासठ, प्रथम हृदय प्रत्यारोपण किसने किया था? तो डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड के द्वारा किया गया था। वो कहाँ गए थे डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड? तो दक्षिण अफ्रीका के निवासी थे। प्रश्न संख्या सात सौ तिरसठ, सात पहाड़ियों का नगर कौन सा कहलाता है? तो वो रोम कहलाता है सात पहाड़ियों का नगर। प्रश्न संख्या सात सौ चौंसठ, शक संवत को राष्ट्रीय पंचांग के रूप में कब अपनाया गया? तो वो बाईस मार्च उन्नीस सौ संतावन ईस्वी को अपनाया गया था शक संवत को राष्ट्रीय पंचांग के रूप में, बाईस मार्च उन्नीस सौ सत्तावन। प्रश्न संख्या सात सौ पैंसठ, रेडियम की खोज किसने की? तो वो पियरे और मैडी मैरी क्यूरी के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या सात सौ छियासठ, कितनी ऊंचाई पर जाने से तापमान एक डिग्री सेल्सियस की कमी होती है? तो एक सौ पैंसठ मीटर ऊंचाई पर जाने पर तापमान में एक डिग्री सेल्सियस कमी हो जाता है। प्रश्न संख्या सात सौ सड़सठ, किस ग्रह के चारों ओर वलय है? तो वह शनि ग्रह के चारों ओर वलय है। जैसे यहाँ पे शनि ग्रह है, इसके चारों ओर इस तरह का वलय बना हुआ है। प्रश्न संख्या सात सौ अड़सठ, विश्व में सर्वाधिक शाखाओं वाला बैंक कौन सा है? तो वह भारतीय स्टेट बैंक है, जिसको एस बी आई भी बोलते हैं। प्रश्न संख्या सात सौ उनहत्तर, सफ़ेद हाथियों का देश कौन सा है? तो वह थाईलैंड है। और सबसे ज़्यादा हाथी वाला देश पूछा जाए तो वह भी थाईलैंड को ही बोला जाता है। प्रश्न संख्या सात सौ सत्तर, कंगारू किस देश का राष्ट्रीय चिन्ह है? तो वह ऑस्ट्रेलिया का राष्ट्रीय चिन्ह है कंगारू। प्रश्न संख्या सात सौ इकहत्तर, सुंदरलाल बहुगुणा का संबंध किस आंदोलन से है? तो उनका संबंध चिपको आंदोलन से है। प्रश्न संख्या सात सौ बहत्तर, देश का पहला लौह इस्पात कारखाना कब और कहाँ लगा? तो यह अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में कुल्टी में लगा था। कुल्टी कहाँ है? तो पश्चिम बंगाल में स्थित है कुल्टी। प्रश्न संख्या सात सौ तिहत्तर, भारत में पहला एल्यूमिनियम कारखाना कहाँ लगा? तो उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में आसनसोल में लगा था। प्रश्न संख्या सात सौ चौहत्तर, सेल का पूरा नाम क्या है? तो सेल का यानी कि फुल फॉर्म इसका क्या होता है? तो सेल का full form steel authority of India limited है। प्रश्न संख्या सात सौ पचहत्तर, सेल की स्थापना कब की गई थी? तो सेल की स्थापना उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में की गई थी। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो steel authority of India limited. प्रश्न संख्या सात सौ छिहत्तर, ब्रिटेन के सहयोग से कौन सा कारखाना निर्मित है? तो दुर्गापुर निर्मित है, जो कि कहाँ है? तो पश्चिम बंगाल में स्थित है। प्रश्न संख्या सात सौ सतहत्तर, रूस के सहयोग से कौन सा कारखाना निर्मित हुआ? तो बोकारो निर्मित हुआ था रूस के सहयोग से। बोकारो कहाँ है? तो झारखंड राज्य में स्थित है। प्रश्न संख्या आठ सात सौ अठहत्तर, राउरकेला स्टील कारखाना किस देश के लिए सहयोग से निर्मित बना? मैंने किस देश के सहयोग से निर्मित हुआ? ये जर्मनी के सहयोग से निर्मित हुआ था राउरकेला स्टील कारखाना। प्रश्न संख्या सात सौ उनासी, रूस के सहयोग से दूसरा कौन सा कारखाना निर्मित हुआ? तो वो भिलाई कारखाना निर्मित हुआ। भिलाई कारखाना कहाँ है? तो छत्तीसगढ़ में स्थित है। प्रश्न संख्या सात सौ अस्सी, निजी क्षेत्र में स्टील का कौन सा कारखाना निर्मित हुआ है? तो वो टिस्को निर्मित हुआ था। टिस्को का फुल फॉर्म क्या होता है? Tata iron and steel company. Tata iron and steel company TISCO. इसका फुल फॉर्म आप लोग याद कर लीजिएगा, कभी एग्जाम में पूछा जा सकता है। प्रश्न संख्या सात सौ इक्यासी, टिस्को की स्थापना कब हुई थी? तो टिस्को की स्थापना उन्नीस सौ सात ईस्वी में हुई थी। प्रश्न संख्या सात सौ बेरासी, लौह अयस्क सबसे अधिक किस राज्य में पाया जाता है? तो सबसे अधिक लौह अयस्क झारखंड राज्य में पाया जाता है। और सबसे अधिक कोयला का खान अगर पूछा जाए तो वो भी झारखंड राज्य में ही पाया जाता है। और सबसे बेस्ट क्वालिटी का जो कोयला होता है वो एंथ्रासाइट होता है। प्रश्न संख्या सात सौ तिरासी, किस राज्य से देश का कुल इक्यावन प्रतिशत अभ्रक निकाला जाता है? तो वो राजस्थान राज्य से निकाला जाता है अभ्रक, इक्यावन प्रतिशत सबसे ज़्यादा। प्रश्न संख्या सात सौ चौरासी, जवार खदान किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो जस्ता उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। प्रश्न संख्या सात सौ पचासी, लिग्नाइट का सबसे अधिक भंडार किस राज्य में है? तो तमिलनाडु में लिग्नाइट का सबसे अधिक भंडार। प्रश्न संख्या सात सौ छियासी, भिलाई इस्पात संयंत्र किस पंचवर्षीय योजना में स्थापित किया गया था? तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना में स्थापित किया गया था। और द्वितीय पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? तो उन्नीस सौ छप्पन से इकसठ। और पहली पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? तो उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन। प्रश्न संख्या सात सौ अट्ठासी, बर्नपुर में Indian iron and steel company की स्थापना कब की गई थी? तो उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में की गई थी। कहाँ की गई थी? तो बर्नपुर में किया गया था। प्रश्न संख्या सात सौ नवासी, स्टील कॉरपोरेशन ऑफ बंगाल को किस वर्ष भारतीय लौह एवं इस्पात कंपनी में मिला दिया गया था? तो उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में मिलाया गया था, यानी कि दोनों कंपनी को मर्ज कर दिया गया। प्रश्न संख्या सात सौ नब्बे, द्वितीय योजना काल में लगाए गए तीन नए कारखाने कौन से थे? तो वो तीन नया जो था वो भिलाई था, दुर्गापुर था एवं राउरकेला, यानी कि तीनों ये नया कारखाना को बनाया गया था द्वितीय योजना काल में। प्रश्न संख्या सात सौ इक्यानवे, भिलाई, दुर्गापुर एवं राउरकेला कारखानों को किस कंपनी के अंतर्गत रखा गया? तो वह हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड कंपनी के अंतर्गत रखा गया था इन तीनों कंपनियों को। प्रश्न संख्या सात सौ बिरानवे, तीसरी पंचवर्षीय योजना में कौन से कारखाने की स्थापना का निर्माण लिया गया? वो बोकारो का निर्माण का टेंडर लिया गया था तीसरी पंचवर्षीय योजना में। प्रश्न संख्या सात सौ तिरानवे, बोकारो कारखाने में इस्पात का उत्पादन किस वर्ष प्रारंभ हुआ? ये उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में प्रारंभ हुआ था। प्रश्न संख्या सात सौ चौरानवे, वर्तमान समय में दुर्गापुर, राउरकेला, बोकारो, भिलाई, सलेम के कारखाने किस कंपनी के अंतर्गत आते हैं? तो steel steel authority of India limited company के अंतर्गत ये तीनों कंपनियां, तीनों की सॉरी ये सभी कंपनियां आती है। प्रश्न संख्या सात सौ पंचानवे, दुर्गापुर, राउरकेला, बोकारो, भिलाई, सलेम के अलावा और किस जगह लोहा एवं इस्पात के कारखाने स्थापित किए गए हैं? तो विशाखापट्टनम एवं विजयनगर में स्थापित किया गया था। विजय विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की? तो हरिहर और बुक्का ने किया था, जो कि पिछले ही वीडियो, इसी वीडियो में बताया कुछ देर पहले। प्रश्न संख्या सात सौ छियानवे, किन देश देशों के बाद कच्चे इस्पात के सबसे बड़े उत्पादकों के रूप में भारत का दुनिया का सबसे चौथा स्थान पर है? तो वो चीन, जापान और अमेरिका के बाद भारत का स्थान आता है चौथे स्थान पर। प्रश्न संख्या सात सौ संतानवे, भारत विश्व का कौन से नंबर का सबसे बड़ा तेल उपभोक्ता देश है? तो वो चौथे नंबर का उपभोक्ता देश है सबसे बड़ा। प्रश्न संख्या सात सौ अंठानवे, भारत में जूट का प्रथम कारखाना अठारह सौ चौवन ईस्वी में पश्चिम बंगाल में, पश्चिम बंगाल के किस शहर में लगाया गया था? तो पश्चिम बंगाल के रिसरा शहर में लगाया गया था। प्रश्न संख्या सात सौ निन्यानवे, भारत में ऊन की पहली मिल अठारह सौ सत्तर ईस्वी में कहाँ स्थापित की गई थी? तो वो कानपुर में किया गया था। क्वेश्चन आपको इस तरह से भी याद रखना होगा, कभी आपसे पूछ लिया जाता है कि भारत में ऊन की पहली मिल कब लगाया गया था, तो आपको यहाँ याद रखना है अठारह सौ सत्तर ईस्वी में। आप कहाँ लगाया गया? तो कानपुर में लगाया गया था। प्रश्न संख्या, कानपुर कहाँ स्थित है? तो कानपुर उत्तर प्रदेश में स्थित है। प्रश्न संख्या आठ सौ, सोने का रेशा किस उद्योग को कहा जाता है? तो जूट उद्योग को कहा जाता है सोने का रेशा।
देखिए प्रश्न संख्या आठ सौ एक, पर्यावरण क्या है? तो पर्यावरण क्या है इसका सही आंसर अगर शॉर्ट अक्षरों में दीजिएगा तो यहाँ पे हमारे चारों ओर का वातावरण जो कि हमें वह अन्य जीवधारियों को प्रभावित करता है पर्यावरण कहलाता है। प्रश्न संख्या आठ सौ दो, भारत में सबसे अधिक वन किस प्रदेश में है? सबसे ज़्यादा वन का विस्तार मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। प्रश्न संख्या आठ सौ तीन, पौधे अपनी खाद्य निर्माण प्रक्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि सी ओ टू गैस और वायुमंडल से लेते हैं। सी ओ टू गैस जो है वायुमंडल से लेते हैं और बदले में जीवधारियों को सांस लेने के लिए डॉट डॉट मुक्त करते हैं। तो यहाँ पे वो ऑक्सीजन मुक्त करते हैं जीवधारियों को सांस लेने के लिए। प्रश्न संख्या आठ सौ चार, carbon dioxide, sulphur dioxide, carbon monoxide द्वारा कौन सा प्रदूषण होता है? तो वो वायु प्रदूषण फैलता है इन सभी गैस से। प्रश्न संख्या आठ सौ पाँच,
बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड परीक्षण सॉरी परीक्षा किस प्रदूषण को मापने के लिए किया जाता है? तो वह जल प्रदूषण को मापने के लिए किया जाता है। प्रश्न संख्या आठ सौ छः, पराक्सीएसेटिल नाइट्रेट जो जिसको पीएनए बोला जाता है, ये क्या है? ये एक वायु प्रदूषक है। प्रश्न संख्या आठ सौ सात, राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो वो नागपुर में स्थित है। नागपुर कहाँ है? तो वो महाराष्ट्र में स्थित है नागपुर। प्रश्न संख्या आठ सौ आठ, वायुमंडल में ओजोन परत हमारी रक्षा किन किरणों से करती है? तो वो पराबैंगनी किरणों से हमारी रक्षा करती है। प्रश्न संख्या आठ सौ नौ, वायुमंडल में कौन सी गैस सर्वाधिक पाई जाती है? तो वायुमंडल में सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन गैस पाई जाती है। कितना पाया जाता है? नाइट्रोजन गैस अठहत्तर प्रतिशत होता है वायुमंडल में। प्रश्न संख्या आठ सौ ग्यारह, विश्व पर्यावरण दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण जो दिवस है ये पाँच जून को मनाया जाता है। प्रश्न संख्या आठ सौ बारह, ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण पृथ्वी का तापमान बढ़ता है या घटता है? तो ग्रीन हाउस गैस के प्रभाव के कारण वो पृथ्वी का तापमान जो है बढ़ जाता है। प्रश्न संख्या आठ सौ तेरह, पर्यावरण का दुश्मन किस वृक्ष को कहा जाता है? तो पर्यावरण का दुश्मन जो कहा जाता है वो यूकेलिप्टस को कहा जाता है, जिसको सफेदा के वृक्ष के नाम से भी आप लोग जानते होंगे। प्रश्न संख्या आठ सौ चौदह, ग्रीन हाउस प्रभाव क्या है? तो ग्रीन हाउस प्रभाव क्या है? तो ग्रीन हाउस प्रभाव में सूर्य की किरणें पृथ्वी पर आ तो जाती है, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड गैस के घेरे के कारण वापस नहीं जा सकती है, यानी कि वह नहीं जा पाती है। इसी को बोलते हैं ग्रीन हाउस गैस प्रभाव। प्रश्न संख्या आठ सौ पंद्रह, राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार कितने प्रतिशत भूभाग पर वन होना अनिवार्य है? तो तैंतीस प्रतिशत भूभाग पर वन होना अनिवार्य है कम से कम। ये एक दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे टाइप हो गया है कि ग्रीन पीस क्या है? तो ये पर्यावरण योजना को बोलते हैं ग्रीन पीस। प्रश्न संख्या आठ सौ सोलह, चिपको आंदोलन के पीछे मुख्य उद्देश्य क्या है? तो वो वनों की सुरक्षा करना चिपको आंदोलन का मुख्य उद्देश्य था। इसकी शुरुआत सुंदरलाल बहुगुणा के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या आठ सौ सत्रह, भारत सरकार द्वारा केंद्र में पर्यावरण विभाग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो वो उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में की गई थी। प्रश्न संख्या आठ सौ अठारह, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, इसको बोला जाता है यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ है? तो वो जो इसका मुख्यालय है वो नैरोबी में स्थित है। नैरोबी कहाँ है? तो केन्या में स्थित है नैरोबी। प्रश्न संख्या आठ सौ उन्नीस, फोटोकॉपी मशीन जो कि जिसमें आपको प्रिंटर भी बोलते हैं, फोटोकॉपी मशीन में कौन सी गैस उत्पादित होती है? तो वहाँ ओजोन गैस उत्पादित होती है। जिसका फार्मूला क्या होता है? ओ थ्री होता है ओजोन गैस का फार्मूला। प्रश्न संख्या आठ सौ बीस, विश्व वन्य जीव कोष द्वारा प्रतीक के रूप में किस पशु को लिया जाता है? तो पांडा को लिया गया था।
प्रश्न संख्या आठ सौ इक्कीस, भारत का कौन सा राज्य टाइगर राज्य के रूप में जाना जाता है? तो वो मध्य प्रदेश राज्य है जो कि टाइगर राज्य के रूप में जाना जाता है। वो इसलिए क्योंकि मध्य प्रदेश में वनों का सबसे ज़्यादा विस्तार है, इसलिए वहाँ पे ज़्यादा बाघ का संख्या पाया जाता है, इसलिए उसको टाइगर राज्य के नाम से जाना जाता है। प्रश्न संख्या आठ सौ बाईस, वन महोत्सव किसने प्रारंभ किया था? तो के एम मुंशी के द्वारा प्रारंभ किया गया था, सबसे पहले शुरू किया गया था वन महोत्सव। प्रश्न संख्या आठ सौ तेईस, विश्व वन्य जीव संरक्षण कोष कहाँ पर स्थित है? तो वह स्विट्जरलैंड में स्थित है। प्रश्न संख्या आठ सौ चौबीस, सबसे प्राचीन काल से उगाया जाने वाला फल कौन सा है? तो वो खजूर है, सबसे प्राचीन काल में उगाया जाने वाला फल। प्रश्न संख्या आठ सौ पच्चीस, सफोकेशन क्या है? तो ऑक्सीजन की कमी का जीवों पर प्रभाव है, यानी किसी भी जीव पर जो ऑक्सीजन की कमी के कारण जो प्रभाव दिखाई देता है उनके शरीर पर, उसी को बोलते हैं सफोकेशन बोलते हैं। प्रश्न संख्या आठ सौ छब्बीस, जलवायु परिवर्तन में किन गैसों का मुख्य भूमिका होता है? तो वो ग्रीन हाउस गैस का मुख्य भूमिका भूमिका होता है जलवायु परिवर्तन में। प्रश्न संख्या आठ सौ सत्ताईस, सर्वाधिक ओजोन क्षयकारी गैस कौन सा होता है? तो वो सी एफ सी होता है, जिसको क्लोरोफ्लोरोकार्बन बोलते हैं सी एफ सी को। प्रश्न संख्या आठ सौ अट्ठाईस, क्लोरोफ्लोरोकार्बन किन गैसों का संयुक्त रूप है? तो वो क्लोरीन और क्लोरीन एवं कार्बन, इन दोनों को मिलाकर और क्लोरीन दोनों को मिलाकर जो बनता है उसको बोलते हैं क्लोरोफ्लोरोकार्बन। प्रश्न संख्या आठ सौ उनतीस, ग्रीन हाउस प्रभाव का प्रत्यक्ष परिणाम क्या होगा? तो वो ग्लेशियर पिघलने लगेंगे। प्रश्न संख्या आठ सौ तीस, भारत में वृक्षों का आदमी किसे कहा जाता है? तो सुंदरलाल बहुगुणा को कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इन्होंने चिपको आंदोलन को शुरू किया था, इसलिए इनको वृक्षों का आदमी कहा जाने लगा तब से। प्रश्न संख्या आठ सौ इकतीस, सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? तो ट्रॉपिकल रेन में पाई जाती है, जो कि फॉरेस्ट, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में पाई जाती है। प्रश्न संख्या आठ सौ बत्तीस, बायोटेक्नोलॉजी पार्क कहाँ पर स्थित है? तो लखनऊ में स्थित है। प्रश्न संख्या आठ सौ तैंतीस, पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो पृथ्वी दिवस हर वर्ष बाईस अप्रैल को मनाया जाता है। प्रश्न संख्या आठ सौ चौंतीस, भविष्य का ईंधन किसे कहा जाता है? तो हाइड्रोजन को कहा जाता है भविष्य का ईंधन। आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को और व्हाट्सएप ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लीजिए और इस वीडियो का पीडीएफ आपको वहां मिल जाएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन पहले पहुंच सके। प्रश्न संख्या आठ सौ पैंतीस, पर्यावरण का रक्षा कवच किसे कहा जाता है? तो ओजोन परत को कहा जाता है पर्यावरण का रक्षा कवच। प्रश्न संख्या आठ सौ छत्तीस, रेड डाटा बुक का संबंध किससे है? तो वो विलुप्त के संकट से ग्रस्त जीवों के लिए है।
यानी कि जो जीव विलुप्त हो रहा है ना, उसी के लिए इसको रेड डाटा बुक का एक अति बताया गया था उसमें। प्रश्न संख्या आठ सौ सैंतीस, विश्व का सबसे प्रदूषित नगर कौन सा है? तो वो मैक्सिको सिटी है, जो कि विश्व का सबसे प्रदूषित यानी कि गंदा नगर है। प्रश्न संख्या आठ सौ अड़तीस, government education for kids USA में कहाँ पर है? यानी कि यूएसए अमेरिका को बोला जाता है, वो अमेरिका में कहाँ पर है? तो अमेरिका में ये विस्कॉन्सिन पर स्थित है। प्रश्न संख्या आठ सौ उनतालीस, सीएनजी का फुल फॉर्म क्या होता है? सीएनजी का full form compressed natural gas होता है इसका फुल फॉर्म। प्रश्न संख्या आठ सौ चालीस, ध्वनि प्रदूषण कितने डेसिबल में मापा जाता है? यानी कि माना जाता है कितने डेसिबल से अधिक होने पर, तो ये पैंसठ डेसिबल से अधिक होने पर ध्वनि प्रदूषण माना जाता है। प्रश्न संख्या आठ सौ इकतालीस, जल प्रदूषण को मापने के लिए कौन सा परीक्षण किया जाता है? तो जल प्रदूषण को जो मापा जाता है वो बायोकेमिकल ऑक्सीजन रिमांड परिवर्तन परीक्षण के द्वारा मापा जाता है इसको। प्रश्न संख्या आठ सौ बयालीस, ताजमहल के पीले पड़ने तथा उसके क्षरण होने का क्या कारण है? तो अम्लीय वर्षा है इसका सबसे प्रमुख कारण। प्रश्न संख्या आठ सौ तैंतालीस, मानव द्वारा निर्मित उपग्रह कहाँ स्थापित होते हैं? तो ब्रह्म वायुमंडल में स्थापित होते हैं। प्रश्न संख्या आठ सौ चौवालीस, देश का पारिस्थितिकी अनुसंधान एवं परीक्षण केंद्र कहाँ स्थित है? तो वो बंगलौर में स्थित है। बंगलौर कहाँ है? तो वो कर्नाटक में स्थित है बंगलौर। प्रश्न संख्या आठ सौ पैंतालीस, भारत का पर्यावरण शिक्षा केंद्र कहाँ स्थित है? तो अहमदाबाद में स्थित है। अहमदाबाद कहाँ है? तो गुजरात राज्य में स्थित है अहमदाबाद। प्रश्न संख्या आठ सौ छियालीस, इंदिरा गांधी वानिकी अकादमी कहाँ स्थित है? तो देहरादून में स्थित है। प्रश्न संख्या आठ सौ सैंतालीस, विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व वानिकी दिवस 21 मार्च को मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष। प्रश्न संख्या आठ सौ अड़तालीस, भारतीय वन संरक्षण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो वह देहरादून में स्थित है। प्रश्न संख्या आठ सौ उनचास, भारतीय वन प्रबंध संस्थान कहाँ है? तो वो भोपाल में स्थित है। प्रश्न संख्या आठ सौ पचास, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो भारत का विश्व में सातवां स्थान पर है भारत। प्रश्न संख्या आठ सौ इक्यावन, जनसंख्या की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो दूसरा है जनसंख्या की दृष्टि से भारत का विश्व में स्थान। और अगर प्रथम स्थान की भी बात की जाए तो वहाँ पे चाइना आएगा। प्रश्न संख्या आठ सौ बावन, भारत के उत्तर में कौन सा देश है? तो भारत के उत्तर में नेपाल, चीन और भूटान, ये तीन देश है भारत के उत्तर में। प्रश्न संख्या आठ सौ तिरपन, भारत के पूर्व में कौन सा देश है? तो वो बांग्लादेश है भारत के पूर्व में। प्रश्न संख्या आठ सौ चौवन, भारत के पश्चिम में कौन सा देश है? तो वो पाकिस्तान है भारत के पश्चिम में। प्रश्न संख्या आठ सौ पचपन, भारत के दक्षिण पश्चिम में कौन सा सागर है? तो भारत के दक्षिण पश्चिम में अरब सागर स्थित है। प्रश्न संख्या आठ सौ छप्पन, भारत के दक्षिण पूर्व में कौन सी खाड़ी है? तो वो बंगाल की खाड़ी है। ये जितने भी gk gs है, एक हज़ार प्रश्नों का संग्रह, इन सभी का आपको पीडीएफ मिल जाएगा टेलीग्राम ग्रुप पर। और अगर इन सभी पीडीएफ के बदले अगर आपको एक ही जगह वीडियो चाहिए तो उसका लिंक आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं आप, वहाँ पे सारा वीडियो एक ही जगह पे मिल जाएगा। प्रश्न संख्या आठ सौ संतावन, भारत के दक्षिण में कौन सा महासागर है? तो वह हिंद महासागर है भारत के दक्षिण में। प्रश्न संख्या आठ सौ अंठावन, पूर्वांचल की पहाड़ियाँ भारत को किस देश से अलग करती है? तो वो म्यांमार से अलग करती है भारत को पूर्वांचल की पहाड़ियाँ। प्रश्न संख्या आठ सौ उनसठ, मन्नार की खाड़ी और पाक जलडमरू मध्य भारत को किस देश से अलग करते हैं? तो वो श्रीलंका से अलग करते हैं। प्रश्न संख्या आठ सौ साठ, संपूर्ण भारत की अक्षांशीय विस्तार कितनी है? तो वो चार आठ डिग्री से चार से छत्तीस डिग्री छः उत्तरी अक्षांश तक है विस्तार। प्रश्न संख्या आठ सौ इकसठ, भारत के मध्य से कौन सी रेखा गुजरती है? तो वह कर्क रेखा गुजरती है भारत के मध्य से। प्रश्न संख्या आठ सौ बासठ, भारत के उत्तर से दक्षिण तक विस्तार कितना है? तो वह बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर है भारत के उत्तर दक्षिण तक विस्तार। प्रश्न संख्या आठ सौ तिरसठ, भारत का पूर्व से पश्चिम तक विस्तार कितना है? तो वह उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर तक विस्तार है। प्रश्न संख्या आठ सौ चौंसठ, अंडमान निकोबार द्वीप समूह कहाँ स्थित है? तो वह बंगाल की खाड़ी में स्थित है। प्रश्न संख्या आठ सौ पैंसठ, लक्षद्वीप कहाँ स्थित है? तो वो अरब सागर में स्थित है लक्षद्वीप। प्रश्न संख्या आठ सौ छियासठ, भारत का दक्षिणी छोर क्या कहलाता है? तो वो इंदिरा पॉइंट कहलाता है। और क्वेश्चन एक इसी से निकल आता है आठ सौ सड़सठ नंबर, इंदिरा पॉइंट को किस दूसरे नाम से भी जाना जाता है? तो इंदिरा पॉइंट को जो दूसरे नाम से जाना जाता है वो पिगमिलियन पॉइंट के नाम से जाना जाता है इंदिरा पॉइंट। यहाँ पे इंदिरा पॉइंट या एक पिगमिलियन पॉइंट दोनों ही का नाम एक ही जगह का है। प्रश्न संख्या आठ सौ अड़सठ, भारत का क्षेत्रफल विश्व के क्षेत्रफल का कितना है? तो विश्व के क्षेत्रफल का भारत का क्षेत्रफल दो दशमलव चार दो प्रतिशत है। प्रश्न संख्या आठ सौ उनहत्तर, विश्व की कुल जनसंख्या का कितने प्रतिशत भारत में निवास करता है? तो वह सत्रह प्रतिशत भारत में निवास करता है विश्व का। प्रश्न संख्या आठ सौ सत्तर, भारत का कुल क्षेत्रफल कितना होता है? तो भारत का कुल क्षेत्रफल जो है वो बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है।
प्रश्न संख्या आठ सौ इकहत्तर, भारत की स्थल सीमा से कौन से देश लगे हैं? तो वो बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, बर्मा, भूटान, ये सभी देश लगे हैं भारत की सीमा से। प्रश्न संख्या आठ सौ बहत्तर, भारत की जल सीमा किन देशों से मिलती है? तो वो मालदीव, श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार व पाकिस्तान, इन पांचों देश से मिलती है भारत की सीमा। प्रश्न संख्या आठ सौ तिहत्तर, कर्क रेखा किन राज्यों से होकर गुजरती है? तो राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान सॉरी झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम से गुजरती है। प्रश्न संख्या आठ सौ चौहत्तर, भारत के मुख्य भूमि की दक्षिणी सीमा कितने अक्षांश है? तो वो आठ डिग्री चार तक है। प्रश्न संख्या आठ सौ पचहत्तर, भारत का मानक समय कहाँ से लिया गया? तो वो इलाहाबाद के निकट नैनी नैनी नामक स्थान से लिया गया था भारत का मानक समय। प्रश्न संख्या आठ सौ छिहत्तर, भारत के मानक समय और ग्रीनविच समय में कितना अंतर होता है? तो इक्यावन बटे दो का अंतर होता है। प्रश्न संख्या आठ सौ सत्तर, भूमध्य रेखा से भारत के दक्षिणी छोर की दूरी कितनी है? तो वो आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर है। प्रश्न संख्या आठ सौ अठहत्तर, भारत की स्थल सीमा की लंबाई कितनी है? तो वो पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है। प्रश्न संख्या आठ सौ उनासी, भारत के मुख्य भूमि की तटरेखा की लंबाई कितनी है? तो वो इकसठ सौ किलोमीटर है। प्रश्न संख्या आठ सौ अस्सी, भारत की कुल तटरेखा की लंबाई कि, कितनी लंबाई यानी कि द्वीप समूह प्रतिबद्ध कितनी है? तो ये पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर है। प्रश्न संख्या आठ सौ इक्यासी, संपूर्ण भारत के कितने प्रतिशत भाग पर पर्वत व पहाड़ियों का विस्तार है? तो वो अट्ठाईस दशमलव आठ प्रतिशत भाग पर है। प्रश्न संख्या आठ सौ बयासी, संपूर्ण भारत के कितने क्षेत्रफल पर मैदानी विस्तार है? तो चौवालीस प्रतिशत पर मैदानी विस्तार है। प्रश्न संख्या आठ सौ तिरासी, भारत में समुद्री तटरेखा वाले राज्यों की संख्या कितनी है? तो वो नौ राज्य हैं। प्रश्न संख्या आठ सौ चौरासी, किस राज्य की समुद्र तटरेखा सबसे लंबी है? तो वो गुजरात की समुद्र तटरेखा सबसे लंबी है। प्रश्न संख्या आठ सौ पचासी, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो वो आठ राज्यों से होकर गुजरती है, जो कि अभी अभी मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया है। प्रश्न संख्या आठ सौ छियासी, भूमध्य रेखा के निकट कौन सा स्थान है? तो वो इंदिरा पॉइंट है। प्रश्न संख्या आठ सौ सतासी, इंदिरा पॉइंट कहाँ स्थित है? तो इंदिरा पॉइंट अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। प्रश्न संख्या आठ सौ अठासी, किस राज्य की समुद्री तटरेखा सबसे छोटी है? तो सबसे छोटी रेखा गोवा की है।
प्रश्न संख्या आठ सौ नवासी, भारत की स्थल सीमा किस देश के साथ सबसे ज़्यादा है? वो बांग्लादेश के साथ सबसे ज़्यादा मिलती है। प्रश्न संख्या आठ सौ नब्बे, भारत का कौन सा भू आकृतिक भाग प्राचीन है? तो वह प्रायद्वीपीय पठार है। प्रश्न संख्या आठ सौ इक्यानवे, भारत के पूर्वी समुद्र तट को किस नाम से जाना जाता है? तो वो कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाता है। प्रश्न संख्या आठ सौ बिरानवे, कोंकण तट कहाँ से कहाँ कहाँ से कहाँ तक स्थित है? तो गोवा से दमन तक स्थित है। प्रश्न संख्या आठ सौ तिरानवे, लक्षद्वीप समूह के द्वीपों की उत्पत्ति किसके द्वारा हुई? तो वो प्रवाल के द्वारा हुई थी। प्रश्न संख्या आठ सौ चौरानवे, न्यू मूर द्वीप कहाँ स्थित है? तो वह अंडमान सागर में स्थित है। प्रश्न संख्या आठ सौ पंचानवे, कौन सा द्वीप भारत और श्रीलंका के बीच में स्थित है? तो वो रामेश्वरम स्थित है भारत और श्रीलंका के बीच। प्रश्न संख्या आठ सौ छियानवे, लक्षद्वीप समूह के कुल द्वीपों की संख्या कितनी है? वो छत्तीस है। प्रश्न संख्या आठ सौ संतानवे, लक्षद्वीप समूह में कुल कितने द्वीप पर मानव का वास है? तो वहाँ पे दस द्वीप पर मानवों का वास है। प्रश्न संख्या आठ सौ अंठानवे, भारत के किस स्थान को सफ़ेद पानी के नाम से जाना जाता है? तो वह सियाचिन को भारत के सफ़ेद सियाचिन जो स्थान है उसको सफ़ेद पानी के नाम से जाना जाता है, भारत का वह स्थान है सियाचिन। प्रश्न संख्या आठ सौ निन्यानवे, जम्मू कश्मीर का वह हिस्सा जो चीन के अधिकार में है क्या कहलाता है? तो वो अक्साई चीन कहलाता है। प्रश्न संख्या नौ सौ, भारत में शीत मरुस्थल कौन सा है? तो वो लद्दाख है भारत में शीत मरुस्थल।
नौ सौ एक को। भारत की देशांतर स्थिति क्या है?
जो है वो।
तो भारत की अड़सठ डिग्री सात से लेकर संतानवे डिग्री पच्चीस तक का है। प्रश्न संख्या नौ सौ दो, भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो भारत में सात केंद्र शासित प्रदेश हैं। प्रश्न संख्या नौ सौ तीन, किस देश के साथ न्यू मूर द्वीप के कारण भारत का विवाद है? तो वो बांग्लादेश के साथ विवाद है। प्रश्न संख्या नौ सौ चार, भारत किस गोलार्ध में स्थित है? तो भारत उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। प्रश्न संख्या नौ सौ पाँच, केंद्र शासित प्रदेश दादर और नागर हवेली भारत के किन राज्यों के बीच स्थित है? तो दादर और नागर हवेली जो है गुजरात और महाराष्ट्र के बीच स्थित है। प्रश्न संख्या नौ सौ छः, किस राज्य को पहले नेफा के नाम से जाना जाता था? तो वो अरुणाचल प्रदेश राज्य को नेफा के नाम से जाना जाता था पहले। प्रश्न संख्या नौ सौ सात, केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी पोर्ट ब्लेयर किस द्वीप पर स्थित है? तो वो दक्षिण अंडमान द्वीप पर स्थित है। प्रश्न संख्या नौ सौ आठ, कौन सा राज्य उत्तरी पूर्वी राज्य की सात वाहनों सात बहनों का भाग है नहीं है? तो वह सिक्किम व पश्चिम बंगाल है।
प्रश्न संख्या नौ सौ नौ, कौन सा महत्वपूर्ण अक्षांश भारत को दो भागों में बांटता है? तो ये तेईस दशमलव तीन डिग्री उत्तर बांटता है भारत को दो भागों में। प्रश्न संख्या नौ सौ दस, उत्तरी भारत में उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान क्या कहलाते हैं? तो इसका आंसर यहाँ पे टाइप नहीं हुआ है, यहाँ इसका आंसर भावर होगा। याद रखिएगा, इसका आंसर भावर होगा, याद कर लीजिएगा आप लोग। प्रश्न संख्या नौ सौ ग्यारह, विश्व में भारत के अलावा पंद्रह अगस्त को ही स्वतंत्रता दिवस और किस देश में मनाया जाता है? तो वो कोरिया को मनाया जाता है पंद्रह अगस्त को ही। दक्षिण कोरिया जो है उस देश को भी पंद्रह अगस्त को स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष। प्रश्न संख्या नौ सौ बारह, विश्व का ऐसा कौन सा देश है जो आज तक किसी का गुलाम नहीं हुआ? तो वो नेपाल है, जो अभी तक गुलाम नहीं हुआ है किसी भी देश से। प्रश्न संख्या नौ सौ तेरह, पुराना समाचार पत्र कौन सा है? तो पुराना समाचार पत्र जो है वह स्वीडन ऑफिशियल, जो कि जनरल था, जनरल था ये समाचार पत्र। ये उन्नीस सॉरी सोलह सौ पैंतालीस ईस्वी में प्रकाशित हुआ था सबसे पहले। प्रश्न संख्या नौ सौ चौदह, विश्व में कुल कितने देश हैं? तो विश्व में कुल तीन सौ तिरपन देश है। प्रश्न संख्या नौ सौ पंद्रह, विश्व में ऐसा कौन सा देश है जहां के डाक टिकट पर उस देश के नाम नहीं होता है? तो ब्रिटेन होता है, ग्रेट ब्रिटेन, जहां के डाक टिकट पर उस देश का नाम नहीं होता है, यानी कि ब्रिटेन का नाम नहीं होता है उसके टिकट पर। प्रश्न संख्या नौ सौ सोलह, विश्व की सबसे बड़ी मस्जिद कौन सी है? तो वो अलमालिया मस्जिद है, जो कहाँ स्थित है? तो इराक में स्थित है। प्रश्न संख्या नौ सौ सत्रह, विश्व का किस देश में कोई भी मंदिर मस्जिद नहीं है? तो विश्व का जो सबसे सऊदी अरब है, वहाँ पे कोई भी मंदिर या मस्जिद नहीं है, क्योंकि वहाँ के लोग पूजा नहीं करते हैं, उनको धर्म में थोड़ा भी विश्वास नहीं होता है उनके लोग को, इसलिए वहाँ पे कोई मंदिर मस्जिद नहीं है। विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो वो प्रशांत महासागर है। प्रश्न संख्या नौ सौ उन्नीस, विश्व में सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो वो कैस्पियन सी झील है, जो कि रूस में स्थित है। प्रश्न संख्या नौ सौ बीस, शाखाओं की संख्या की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा बैंक कौन सा है? तो वो भारतीय स्टेट बैंक, जिसको एस बी आई बोलते हैं, भारतीय स्टेट बैंक, जो कि सर्वाधिक शाखा है भारत में इसका। और अगर बात की जाए इसकी स्थापना की, तो भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना सन उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में हुई थी। प्रश्न संख्या उन्नीस सौ इक्कीस, विश्व का ऐसा कौन सा देश जिसने कभी किसी युद्ध में भाग नहीं लिया? तो वह स्विट्जरलैंड है, जो कभी भी किसी की देश के साथ युद्ध में भाग नहीं लिया है अभी तक। प्रश्न संख्या नौ सौ बाईस, विश्व का कौन सा देश है जिसके एक भाग में शाम और दूसरे भाग में दिन होता है? तो वो रूस होता है।
रूस में ऐसा होता है कि एक भाग में शाम और दूसरे भाग में सुबह होता है। विश्व का सबसे बड़ा एयरपोर्ट कौन सा है? तो टेक्सास का फोर्ट एयरपोर्ट है, जो कहाँ स्थित है? तो अमेरिका में स्थित है। प्रश्न संख्या नौ सौ चौबीस, विश्व का सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर कौन सा है? तो टोक्यो है। टोक्यो कहाँ है? तो जापान में स्थित है टोक्यो। ये जापान की राजधानी है टो, टोक्यो। प्रश्न संख्या नौ सौ पच्चीस, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया महाद्वीप है। प्रश्न संख्या नौ सौ छब्बीस, और अगर सबसे छोटा की बात की जाए तो वो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। प्रश्न संख्या नौ सौ छब्बीस, विश्व के सबसे बड़ी दीवार कौन सी है? तो सबसे बड़ी दीवार है ग्रेट वॉल ऑफ चाइना, जो कि चीन की दीवार है। प्रश्न संख्या नौ सौ सत्ताईस, विश्व में सबसे कठोर कानून वाला देश कौन सा है? तो वो सऊदी अरब है, सबसे कठोर कानून वाला देश। प्रश्न संख्या नौ सौ अट्ठाईस, विश्व के किस देश में सफ़ेद हाथी पाए जाते हैं? तो वो थाईलैंड में पाए जाते हैं, और सबसे ज़्यादा हाथियों का देश बोला जाए तो वो भी थाईलैंड ही होता है। प्रश्न संख्या नौ सौ उनतीस, विश्व में सबसे अधिक से वेतन किसे मिलता है? तो अमेरिका के राष्ट्रपति को मिलता है। और अगर बात की जाए अमेरिका के राष्ट्रपति के कार्यकाल की, तो अमेरिका के राष्ट्रपति का कार्यकाल छः सॉरी चार वर्ष का ही होता है। प्रश्न संख्या नौ सौ तीस, विश्व में किस देश के राष्ट्रपति का कार्यकाल एक साल का होता है? तो वह स्विट्जरलैंड का होता है। इनके राष्ट्रपति का कार्यकाल केवल और केवल एक वर्ष का होता है। एक प्रत्येक एक वर्ष के बाद राष्ट्रपति का चुनाव होता है वहाँ पर। प्रश्न संख्या नौ सौ इकतीस, विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो वह नील नदी है सबसे बड़ी, जिसकी लंबाई छियासठ सौ अड़तालीस किलोमीटर की लंबाई है। प्रश्न संख्या नौ सौ बत्तीस, विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? तो सहारा रेगिस्तान है, जिसकी यहाँ पे चौड़ाई की बात की जाए तो चौरासी लाख वर्ग किलोमीटर चौड़ाई है इसकी। और कहाँ स्थित है? तो अफ्रीका में स्थित है। प्रश्न संख्या नौ सौ तैंतीस, विश्व की सबसे महंगी वस्तु कौन सी है? तो वो यूरेनियम है, सबसे महंगी वस्तु विश्व का। प्रश्न संख्या नौ सौ चौंतीस, विश्व की सबसे प्राचीन भाषा कौन सी है? तो वो संस्कृत भाषा सबसे प्राचीन है और सभी भाषा की जननी भी बोला जाता है संस्कृत भाषा को। प्रश्न संख्या नौ सौ पैंतीस, विश्व की लंबी नहर कौन सी है? तो वह स्वेज नहर है, जिसकी लंबाई एक सौ अड़सठ किलोमीटर है, जो कि कहाँ है स्थित है? तो वह मिस्र देश में स्थित है। ये भी आप लोग याद रखिएगा। प्रश्न संख्या नौ सौ छत्तीस, विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है? तो वो महाभारत है। महाभारत की रचना किसने की? तो महाभारत की रचना वेदव्यास के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ सैंतीस, फ्लोरिडा किस महासागर की जलधारा है? कि अटलांटिक महासागर की जलधारा है फ्लोरिडा।
प्रश्न संख्या नौ सौ अड़तीस, अलास्का की धारा किस महासागर की जलधारा है? वो प्रशांत महासागर की जलधारा है। प्रश्न संख्या नौ सौ उनचालीस, विश्व में सबसे तेज बहने वाली महासागरीय जलधारा कौन सी है? तो वो गल्फ स्ट्रीम जलधारा है। प्रश्न संख्या नौ सौ चालीस, एल नीनो जलधारा कहाँ प्रकट होती है? तो ये पेरू के तट पर प्रकट होती है। प्रश्न संख्या नौ सौ इकतालीस, किस जलधारा को क्रिसमस के बच के बच्चे की धारा कहा जाता है? तो एल नीनो जलधारा को कहा जाता है। प्रश्न संख्या नौ सौ बयालीस, कौन सी जलधारा यूरोप का गर्म कंबल कहलाती है? तो यूरोप का गर्म कंबल जो कहलाती है वो गल्फ स्ट्रीम की जलधारा कहलाती है। प्रश्न संख्या नौ सौ तैंतालीस, कौन सी जलधारा दक्षिणी गोलार्ध में बहती है? तो वो हम्बोल्ट जलधारा जो कि दक्षिणी गोलार्ध में बहती है। प्रश्न संख्या नौ सौ चौवालीस, समुद्र की गर्म जलधाराएं किस ओर जाती है? तो ध्रुवों की ओर जाती है। प्रश्न संख्या नौ सौ पैंतालीस, किस सागर के चारों ओर समुद्री जलधारा प्रवाहित होती है? तो सरगैस सागर है। प्रश्न संख्या नौ सौ छियालीस, अफ्रीका के दक्षिण पश्चिम तट पर कौन सी जलधारा बहती है? तो बेंगुला महासागर की जलधारा बहती है वहाँ पे। प्रश्न संख्या नौ सौ सैंतालीस, किस जलधा किस जलधारा किस महासागर की जलधारा है? तो अटलांटिक महासागर की जलधारा है। यहाँ पर ये किस जलधारा, ये नाम है किस जलधारा का, इस नाम को आप याद रखिएगा। किस जलधारा, किस महासागर की जलधारा है? तो अटलांटिक महासागर की जलधारा है। प्रश्न संख्या नौ सौ अड़तालीस, किस जलधारा का रंग गहरा नीला होने के कारण जापान के लोग उसे जापान की काली धारा कहते हैं? तो वो क्योरोसियो जलधारा है। प्रश्न संख्या नौ सौ उनचास, महासागर की जलधारा का मुख्य असर क्या होता है? तो जल को साफ रखती है वो। प्रश्न संख्या नौ सौ पचास, कौन सी जलधारा दक्षिणी अटलांटिक महासागर में धाराओं के एक पूर्ण वृत्त होने में योगदान नहीं देती है? तो किनारी जलधारा है। अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो अपने फ्रेंड के पास शेयर कर दीजिए, खासकर जितने भी आपके स्टडी रिलेटेड ग्रुप हो, व्हाट्सएप पर हो, टेलीग्राम पर हो, फेसबुक पर, जितने भी ग्रुप हो उन सभी में इसे शेयर जरूर कर दीजिए। प्रश्न संख्या नौ सौ इक्यावन, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ बावन, आर्य समाज, आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा किया गया था और प्रार्थना समाज की प्रार्थना समाज की स्थापना केशव चंद्र सेन के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ चौवन, दीन ए इलाही जो कि धर्म है या फिर मनसबदारी प्रथा, ये किसने शुरू की थी? तो ये अकबर के द्वारा शुरू किया गया था सबसे पहले।
प्रश्न संख्या नौ सौ पचपन, भक्ति आंदोलन। भक्ति आंदोलन किसने चलाया था? ये रामानुज के द्वारा चलाया गया था भक्ति आंदोलन। सिख धर्म यहाँ पे है तो सिख धर्म की स्थापना गुरु नानक देव के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ संतावन, बौद्ध धर्म। बौद्ध धर्म की स्थापना गौतम बुद्ध के द्वारा किया गया था। नौ सौ नौ सौ अंठावन, जैन धर्म की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? जैन धर्म के अंतिम तीर्थकार महावीर स्वामी थे। प्रश्न संख्या नौ सौ उनसठ, इस्लाम धर्म की स्थापना किसने या फिर हिजरी संवत, इन दोनों की स्थापना किसने की? ये हजरत मोहम्मद साहब के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ साठ, पारसी धर्म के प्रवर्तक कौन थे? ये जरथुष्ट्र के द्वारा क्या पारसी धर्म के प्रवर्तक थे। प्रश्न संख्या नौ सौ इकसठ, शक संवत की स्थापना कनिष्क के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ बासठ, मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? तो मौर्य वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य थे। प्रश्न संख्या नौ सौ तिरसठ, न्याय दर्शन की स्थापना किसने की थी? तो यह महर्षि गौतम के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ चौंसठ, वैशेषिक दर्शन, इसके स्थापना जो की थी महर्षि कणाद के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ पैंसठ, सांख्य प्रदर्शन यह महर्षि कपिल के द्वारा शुरू किया गया था और योग प्रदर्शन जो है ये महर्षि पतंजलि के द्वारा शुरू किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ सड़सठ, मीमांसा दर्शन यह महर्षि जैमिनी के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ अड़सठ, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ उनहत्तर, गुप्त वंश का संस्थापक कौन थे? तो गुप्त वंश का संस्थापक श्रीगुप्त थे। ये सभी वन लाइनर क्वेश्चन है, इसे आप लोग जरूर याद कर लीजिएगा। वीडियो को एक से दो बार देखिएगा तो याद हो जाएगा सारे क्वेश्चन। प्रश्न संख्या नौ सौ सत्तर, खालसा पंथ किस स्थापना किसने की थी? तो खालसा पंथ की स्थापना गुरु गोविंद सिंह के द्वारा किया गया था और सिखों के दसवें गुरु एवं अंतिम गुरु की बात की जाए तो वह भी गुरु गोविंद सिंह ही थे। प्रश्न संख्या नौ सौ इकहत्तर, मुगल साम्राज्य की स्थापना, तो मुगल साम्राज्य की स्थापना बाबर के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ बहत्तर, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर व बुक्का, ये दोनों भाई थे। और विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब किए थे? तो ये तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में किया था हरिहर एवं बुक्का ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना। ये ईस्वी आप जरूर याद रखिएगा। प्रश्न संख्या नौ सौ तिहत्तर, दिल्ली सल्तनत की स्थापना, दिल्ली सल्तनत की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ चौहत्तर, सती प्रथा का अंत किसने किया था? सती प्रथा का अंत लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ पचहत्तर, आंदोलन, ये प्रमुख आंदोलन जो कि है असहयोग, सविनय अवज्ञा आंदोलन, खेड़ा चंपारण नमक सत्याग्रह आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, ये किसने चलाया था? तो ये सारे आंदोलन को महात्मा गांधी के द्वारा चलाया गया था। ये सारा आंदोलन जो भी आंदोलन यहाँ पे है।
यहाँ पे क्वेश्चन चार से पाँच हो जाता है, लेकिन आंसर सभी का एक है, याद रख लीजिएगा। प्रश्न संख्या नौ सौ छिहत्तर, हरिजन संघ की स्थापना किसने की थी? तो हरिजन संघ की स्थापना महात्मा गांधी के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ सतहत्तर, आज़ाद हिंद फौज की स्थापना किसने की थी? तो आज़ाद हिंद फौज की स्थापना रास बिहारी बोस के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ अठहत्तर, भूदान आंदोलन, भूदान आंदोलन किसने चलाया था? आचार्य विनोबा भावे के द्वारा चलाया गया था भूदान आंदोलन। प्रश्न संख्या नौ सौ उनासी, रेड क्रॉस जो कि पुस्तक है वो किसने लिखी? तो हेनरी ड्यूनेंट के द्वारा लिखा गया था यह पुस्तक रेड क्रॉस। और भारत और पाकिस्तान की जो रेखा है उसको भी रेड क्रॉस के नाम से जाना जाता है। प्रश्न संख्या नौ सौ अस्सी, स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो स्वराज पार्टी की स्थापना पंडित मोतीलाल नेहरू के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ इक्यासी, गदर पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो गदर पार्टी की स्थापना लाला हरदयाल के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ बेरासी, वंदे मातरम का रचयिता कौन थे? तो वंदे मातरम का रचयिता बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा लिखा गया था वंदे मातरम, जो कि राष्ट्रीय गान है हम लोग का, सॉरी राष्ट्रीय गीत। प्रश्न संख्या नौ सौ तिरासी, स्वर्ण मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो स्वर्ण मंदिर का निर्माण गुरु अर्जुन देव ने करवाया था। प्रश्न संख्या नौ सौ चौरासी, बारदोली आंदोलन किसने चलाया था? तो ये वल्लभ भाई पटेल के द्वारा चलाया किसानों का आंदोलन था। इसी आंदोलन के फलस्वरूप वल्लभ भाई पटेल को सरदार वल्लभ भाई पटेल की उपाधि, सरदार की उपाधि मिली थी। प्रश्न संख्या नौ सौ पचासी, पाकिस्तान की स्थापना किसने की थी? तो पाकिस्तान की स्थापना मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा किया गया था और पाकिस्तान की मांग भी सर्वप्रथम मोहम्मद अली जिन्ना ने ही की थी। प्रश्न संख्या नौ सौ छियासी, इंडियन एसोसिएशन ऑफ की स्थापना किसने की थी? ये सुरेंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ सतासी, उरुविले आश्रम की स्थापना किसने की थी? तो ये अरविंद घोष के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ अठासी, रूसी क्रांति के जनक कौन है? तो रूसी क्रांति के जनक लेनिन थे, यानी कि लेनिन के द्वारा शुरू किया गया था रूसी क्रांति। प्रश्न संख्या नौ सौ नवासी, जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? जामा मस्जिद शाहजहां के द्वारा बनवाया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ नब्बे, विश्व भारती की स्थापना किसने की थी? तो विश्व भारती की स्थापना रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ इक्यानवे, दास प्रथा का उन्मूलन यानी कि अंत किसने किया था? तो दास प्रथा का अंत अब्राहम लिंकन के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ बिरानवे, चिपको आंदोलन किसने शुरू किया था? चिपको आंदोलन सुंदरलाल बहुगुणा के द्वारा शुरू किया गया था, जिसमें पेड़ों को काटने से रोकना, रोकने का उद्देश्य था चिपको आंदोलन में। प्रश्न संख्या नौ सौ तिरानवे, बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया, किसने किया था? तो बैंकों का राष्ट्रीयकरण इंदिरा गांधी के द्वारा किया गया था, जिसमें तेरह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ चौरानवे, प्रश्न संख्या नौ सौ चौरानवे, ऑल इंडिया वीमेंस कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? तो वो श्रीमती कमला देवी के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ पचपन, भारत की कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो वो एम एन राय के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ छियानवे, नेशनल कॉन्फ्रेंस की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो ये शेख अब्दुल्ला के द्वारा किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ सत्तानवे, संस्कृत व्याकरण के जनक किसे माना जाता है? तो संस्कृत व्याकरण के जनक पाणिनि को माना जाता है। प्रश्न संख्या नौ सौ अंठानवे, सिख राज्य की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो सिख राज्य की स्थापना महाराजा रणजीत सिंह के नाम पर किया गया था। प्रश्न संख्या नौ सौ निन्यानवे, भारत की खोज किसने की थी? तो भारत की खोज वास्को डी गामा के द्वारा किया गया था। कब किया गया था? तो ये चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में किए थे वास्को डी गामा ने भारत की खोज। प्रश्न संख्या एक हजार, आनंदवन की स्थापना किसने की थी? तो आनंदवन की स्थापना बाबा आम्बे के द्वारा किया गया।